ये अपना कैमरा भी पहले से थोड़ा सा वैसा हो गया है ना, पहले पूरा बोर्ड आता था, अब वो आसपास की दीवारें वारे भी आ रही हैं। नहीं, अपन ने भी शायद वो वीडियो वीडियो में किया था ना, उसको सेट करवाना पड़ेगा फिर से अच्छे से। हो गया लाइव। चलिए, गुड इवनिंग सभी को। आज हम चालू करने वाले हैं GEOMETRY, है ना। और ये टॉपिक भी वही है जो हमने लास्ट टॉपिक में बात की थी कि फार्मूले होते हैं, प्रॉपर्टीज होती हैं। यहाँ फार्मूले इतने नहीं होते हैं, प्रॉपर्टीज होती हैं, थ्योरम होते हैं, प्रॉपर्टीज होती हैं, है ना। सारी चीज़ के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, GEOMETRY, है ना। और GEOMETRY की यदि हम बात करें, जिसे मैंने अभी बोला कि GEOMETRY में लगभग कंसेप्ट काय का होता है, प्रॉपर्टीज का होता है, फार्मूले का होता है, तो चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, है ना। अच्छा, very good Apoorva, sorry thank you Apoorva. बाकी देखो, अभी फिर भी मतलब मैं आपको क्लियर बताऊँ कि MATHS जो पढ़ना चाहिए ना, वो हमने बहुत प्रॉपर अच्छे से नहीं पढ़ पाए। क्यों नहीं पढ़ पाए? क्योंकि टाइमिंग की दिक्कत थी, आपको भी पता है, समय हम, समय हमारे पास इतना नहीं था, है ना। ठीक है, फिर भी आप लोग प्रैक्टिस कर ही रहे हैं, है ना। थोड़ा सा हमने हर चैप्टर को थोड़ा सा टच करने की कोशिश की है, बहुत डीप में हम नहीं जा पाए। पेपर बेटा बन जाएगा, मगर उसके लिए प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी, लगातार प्रैक्टिस करते रहो, है ना। हो सकता है कि जो टेंटेटिव डेट है 15 नेक्स्ट वीक से, मतलब लगभग 7-8 तारीख से कॉल लेटर के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, है ना।
चलो, तो आज हम क्या चालू कर रहे हैं? आज हम चालू करेंगे GEOMETRY, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं हम? ज्यामिति, है ना। और ज्यामिति में देखो सब चीजें होती हैं। थोड़ा सा मैं आपको ये बताऊंगा कि मेंसुरेशन में भी हमने सब चीजें पढ़ी थी, ट्रायंगल पढ़ा था, सर्कल पढ़ा था, है ना। तो जो चीजें आपने मेंसुरेशन में पढ़ी है ना, वो चीजें यहाँ भी होती हैं। अब मेंसुरेशन में स्पेशली क्या होता है कि हम फार्मूला पे काम करते हैं, मतलब हम एरिया निकालते हैं, पैरामीटर निकालते हैं, वॉल्यूम निकालते हैं, और यहाँ पे हर चीज़ की प्रॉपर्टी पे डिस्कस किया जाता है कि कोई चीज़ यदि होती है तो क्यों होती है, ट्रायंगल यदि होता है तो वो कैसे बनता है, ट्रायंगल किन रूल को फॉलो करता है ताकि ट्रायंगल हम अच्छे से बना पाएँ, है ना। स्टेटिक्स नहीं बन पा रहा है। स्टेटिक्स के लिए देखिए बेटा, स्टेटिक्स के क्वेश्चन वैसे बहुत ज़्यादा तो नहीं आएंगे, मगर फिर भी आ सकते हैं क्वेश्चन, है ना। तो आप यूट्यूब पे कोई भी वीडियो देख सकते हैं, है ना, और थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे क्योंकि बहुत डीप में क्वेश्चन नहीं आते हैं, बहुत सिंपल से क्वेश्चन आते हैं। कुछ चीज़ें यदि आपको पता है तो आप उससे कर सकते हैं। एक्सरसाइज क्या आ रहा है बेटा, अंकित क्या बोल रहे हैं आप? अच्छा, एक्सरसाइज में आ रहा है, हाँ एक्सरसाइज में इस बार दिख रहा है, है ना, स्टेटिक्स दिख रहा है। चलो, तो आज हम GEOMETRY स्टार्ट करेंगे और वही मैंने बोला कि कुछ चीज़ें पहले आपको बेसिक में आपको बताता हूँ, फिर हम सीधे क्वेश्चन पे आएंगे, है ना। GEOMETRY एक तरीके से देखें ना तो बड़ा चैप्टर है, मगर फिर भी हम कोशिश करेंगे कि आज जो मेन मेन हमारा कंसेप्ट है वो आज हमारा कवर हो जाए, ठीक है। और मटेरियल यदि हम देखें ना तो प्रेजेंट के टाइम में बहुत मटेरियल अवेलेबल है। आप कोई भी यूट्यूब देखेंगे, कोई यूट्यूब पर कोई भी चैनल आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको अच्छा खासा मटेरियल मिल जाएगा। मगर अभी दिक्कत है हमारे पास समय की, समय हमारे पास इतना नहीं था, है ना, कि हम बहुत डीप में जा पाएँ, ठीक है। तो हम आज इसको स्टार्ट कर रहे हैं, देखिएगा आप थोड़ा सा कोशिश करिएगा समझने की। सबसे पहले GEOMETRY की यदि हम बात करें तो इसकी स्टार्टिंग होती है पॉइंट से, है ना। थोड़ी सी बेसिक चीजें मैं आपको बताता हूँ। पॉइंट जिसको हिंदी में बोलते हैं बिंदु, और बिंदु क्या होता है, पॉइंट क्या होता है कि जब हमने ये कोई बना दिया तो इसी को हम बोलते हैं पॉइंट। मतलब पॉइंट में ना तो लेंथ होती है, ना ब्रेथ होती है, ना ही हाइट होती है, है ना। Point is a zero dimensional figure. Dimension क्या होता है, लेंथ ब्रेथ हाइट को डायमेंशन बोलते हैं। तो पॉइंट में ना तो आपकी लेंथ होती है, ना ही ब्रेथ होती है, ना ही हाइट होती है। पॉइंट अपने आप में क्या होता है, एक सबसे छोटा सर्कल होता है, है ना, जिसकी कोई त्रिज्या नहीं होती। जीरो त्रिज्या वाला कोई चीज है तो वो पॉइंट कहलाता है। अब ऐसे पॉइंट यदि हम बहुत सारे इकट्ठे करके मिला दें तो जब इन पॉइंट को हम एक संरेखीय लाइन में मिलाते हैं तो बताओ क्या बनती है, तो आप बोलेंगे एक लाइन बनती है जिसको हिंदी में बोलते हैं रेखा। जब बहुत सारे पॉइंटों का समूह हम मिला देते हैं, एक के बाद एक बहुत सारे पॉइंट रखते हैं ना, तो ये क्या बनती है, रेखा बनती है। लाइन में क्या होता है, लाइन को हिंदी में क्या बोलते हैं, रेखा, है ना।
लाइन में क्या होता है कि ना तो इसका छोर होता है, ना इसका अंत होता है, ना इसकी स्टार्टिंग पॉइंट होता है, इसलिए हम इसको इस तरीके से शो करते हैं, है ना। ये जो एरो है ये लाइन को शो करता है। अब लाइन के बाद आता है लाइन सेगमेंट, जिसको हिंदी में बोलते हैं क्या, रेखाखंड। यही लाइन जो आपने बनाई है, इस लाइन का यदि हम एक टुकड़ा निकाल के ये निकाल दिया, मैंने ये टुकड़ा निकाल दिया ए बी नाम का, तो ये जो लाइन में से आपने एक टुकड़ा निकाला, एक खंड निकाला, इसी को हम बोलते हैं लाइन सेगमेंट। क्या बोलते हैं? ये हमारा क्या होता है, लाइन सेगमेंट होता है, रेखाखंड होता है। ठीक है, इतनी बात। एक होती है रे, जिसको हिंदी में बोलते हैं किरण। रे क्या होती है, देखो लाइन में मैंने आपको बताया ना तो इसका छोर शुरू वाला फिक्स होता है, ना ही इसका अंत वाला फिक्स होता है, लाइन चली जाती है। मगर जब रे की बात करेंगे ना, तो रे का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो फिक्स होता है, मगर एंडिंग पॉइंट फिक्स नहीं होता। इसको बोलते हैं रे, या फिर हिंदी में बोलते हैं किरण। ठीक, इतनी बात। चलो अब जो लाइन को हमने अभी समझा, लाइन होती है स्पेशली, जैसे हम देखें मैंने दो लाइन एक साथ खींच दी, एक लाइन ये भी खींच दी और इसी के हमने एक और लाइन खींच दी। तो जब ऐसी कोई दो लाइन हमको दिखेंगी, इसको हम बोलते हैं पैरेलल लाइन, हिंदी में इसको हम बोलते हैं समानांतर रेखाएँ। जैसे एक लाइन हमारी क्या है बेटा, ए बी है, और दूसरी लाइन हमारी क्या है, सी डी है। और जब दो लाइन अपने आप से समान दूरी पर हैं, इसी को बोला जाता है समानांतर रेखाएँ। समान अंतर पर कोई दो रेखा यदि हैं, बिल्कुल हर दूर से इनका अंतर क्या होता है बेटा, समान होता है। मतलब यहाँ से अंतर जो होगा वही अंतर यहाँ से निकलेगा, और वही अंतर इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं समानांतर रेखाएँ। हिंदी में बोलते हैं समानांतर रेखाएँ और इंग्लिश में बोलते हैं पैरेलल लाइन। दो लाइन तीन लाइन भी हो सकती है पैरेलल, है ना, मगर बीच का गैप हमेशा बराबर होगा। ठीक है, और इसको शो कैसे करते हैं, कभी भी ऐसा यदि आपको एरो दिख जाए, ऐसा एरो, है ना, तो ये होता है कि ये समानांतर का साइन होता है कि ए बी जो लाइन है वो सी डी के समानांतर है। इसको लिखा कैसे जाता है, शॉर्ट में इसको ऐसा लिखा जाता है। तो दो लाइन ए बी और सी डी है, इसके सामने ऐसा यदि लाइन लगा दिया पटरी वाला, है ना, रेल की पटरी जैसा, तो ये क्या होता है, ये बताता है कि ए बी और सी डी क्या है, पैरेलल है। ठीक, इतनी बात। लाइन ए बी जो है लाइन सी डी के क्या है बेटा, पैरेलल है। इतनी बात समझ में आ गई। अब पैरेलल लाइन हमारे पास दो थी, ये दो पैरेलल लाइन थी, है ना, इसको हमने क्या कर दिया, एक लाइन से ऐसा खींच दिया, है ना। तो जब ऐसी लाइन आपने खींच दी तो इसको हम बोलते हैं क्या, ट्रांसवर्सल लाइन, तिर्यक छेदी रेखा है। ये दो लाइन कैसी थी, ये दो लाइन हमारे पास थी पैरेलल, ये दो लाइन पैरेलल थी और एक लाइन इनको छेदते हुए क्रॉस करती हुए जा रही है, तो इसी लाइन को हम बोलते हैं तिर्यक रेखा या फिर ट्रांसवर्सल लाइन। ट्रांसवर्सल लाइन है ना, तिर्यक छेदी रेखा। ठीक है, हिंदी में बोलते हैं इसको तिर्यक छेदी रेखा और इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांसवर्सल लाइन। तो लाइन समझ में आया, ये समानांतर लाइन थी और वो ट्रांसवर्सल लाइन थी। अब इस पे हम वापस आएँगे, इससे पहले हम समझेंगे क्या, जैसे ये दो रेखाएँ हैं, एक हमने ये रेखा सॉरी रे खींची और एक रेखा हमने ये खींची। यदि दोनों को हम एक बिंदु से मिला दें तो इन दोनों के बीच में जो एंगल बनेगा इसी को हम बोलते हैं कोण। क्या बोलते हैं, दो रे के बीच जो झुकाव होता है, ये जो झुकाव है ना, इसको हम बोलते हैं थीटा, बीटा, गामा, अल्फा, कुछ भी बोल सकते हैं। तो इसी को हम बोलते हैं एंगल। क्या बोलते हैं? दो रेखाओं के बीच जो झुकाव बनता है उसी को क्या बोला जाता है? एंगल, या फिर हिंदी में इसको बोलते हैं कोण। कोण का मतलब समझ में आया? दो रेखाओं के बीच जो झुकाव बनता है उसी को बोला जाता है बेटा क्या? कोण। ठीक है इतनी बात? तो ये हमारा कोण हो गया। अब कोण जो होते हैं ना, कई प्रकार के होते हैं। कोण की यदि अपन बात करें तो सबसे पहले हमारा क्या होता है? तो सबसे पहले होता है न्यून कोण। क्या होता है? न्यून कोण की खास बात क्या होती है कि यदि कोई एंगल ऐसा है जो कि क्या है, देखो एंगल को ऐसे शो करते हैं, ये कैसे चलता है? एंटी क्लॉकवाइज है ना, घड़ी की विपरीत दिशा में। तो जब हम ऐसा चलेंगे तो ये जो एंगल बना, ये एंगल बना थीटा, और ये जो एंगल है थीटा, इसकी वैल्यू यदि क्या है बताइए बेटा? जीरो से बड़ी है, जीरो से क्या है, और 90 डिग्री से यदि छोटी है, तो इसको हम बोलते हैं न्यून कोण त्रिभुज, या फिर इसी को बोला जाता है क्या? एक्यूट एंगल, है ना, न्यून कोण त्रिभुज या फिर एक्यूट एंगल। यदि कोई एंगल ऐसा है जो स्ट्रेट 90 डिग्री का है, दो लाइन स्ट्रेट है तो 90 डिग्री का एंगल बनता है। ये जो थीटा एंगल बना ये 90 डिग्री का है। तो जब थीटा बराबर पूरा पूरा 90 डिग्री होता है तो इसको हम बोलते हैं समकोण। क्या बोलते हैं बेटा? समकोण। और जब हम बात करेंगे कोई एंगल ऐसा है जो कि 90 से तो बड़ा है, 90 से तो ये 90 से बड़ा है, मगर 90 से यदि बड़ा है, थीटा की वैल्यू 90 से क्या है बेटा? बड़ी है, मगर 180 से क्या है? छोटी है, तो इस एंगल को हम बोलते हैं क्या? ऑब्ट्यूस एंगल, या फिर हिंदी में क्या बोलते हैं? अधिक कोण। क्या बोलते हैं? ये क्या हो गया? थीटा यदि हमारा जीरो से बड़ा है, 90 से छोटा है, तो इसको हम बोलते हैं न्यून कोण। यदि थीटा परफेक्ट 90 है, फिक्स 90, ना तो कम ना तो ज्यादा, तो इसको बोलते हैं समकोण। और यदि थीटा की वैल्यू 90 से तो बड़ी है मगर 180 से कहीं ना कहीं छोटी है, तो इसको हम बोलते हैं अधिक कोण या फिर ऑब्ट्यूस एंगल। ठीक इतनी बात? चल थोड़ी सी बात और समझते हैं। अब यदि हमारा कोई एंगल ऐसा है जो कि क्या है बताइए, 180 से तो बड़ा है, 180 से तो बड़ा है मगर किससे छोटा है? 360 से छोटा है। ये वाला एंगल की बात कर रहे हैं अपन, 180 से बड़ा है मगर 360 से छोटा है, इसको बोलते हैं रिफ्लेक्स एंगल, है ना, रिफ्लेक्स, या फिर इसको बोलते हैं बृहद कोण। यदि थीटा की वैल्यू आपकी 180 से क्या है बेटा? बड़ी है, मगर 360 डिग्री से क्या है? छोटी है। 360 डिग्री से यदि आपका छोटा है तो इसी को बोला जाता है क्या? इसको हम बोलते हैं क्या? रिफ्लेक्स एंगल या फिर बृहद कोण। और यदि कोई एंगल ऐसा है जो पूरा पूरा 180 का है, इससे पहले ये वाला बता रहा था मुझे, ये एंगल ये पूरा 180 का होता है, इसको बोलते हैं सरल कोण या फिर स्ट्रेट एंगल, है ना, रिजु कोण भी बोलते हैं इसको। जब थीटा फिक्स क्या होता है? 180 डिग्री, तो इसको बोलते हैं क्या? सरल कोण। 180 से बड़ा है, 360 से छोटा है, तो इसको हम बोलते हैं क्या? रिफ्लेक्स एंगल। और यदि कोई एंगल ऐसा है कि यहां से आप गए और पूरा खत्म यहां पे आ गए, यहां पे हम गए और पूरा कंप्लीट हो गया, तो ये होता है पूरा 360 डिग्री। एक राउंड पूरा 360 का होता है, तो इसको बोलते हैं कंप्लीट एंगल या फिर हिंदी में बोलते हैं संपूर्ण कोण। तो छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको पता होगी, है ना, एंगल के बारे में पता चला।
हाँ, 180 स्ट्रेट एंगल होता है, अधिक कोण होता है, वेरी गुड, है ना। 90 डिग्री से कम हो तो बिल्कुल, है ना, ठीक है। चलिए आगे बात समझते हैं। देखिए अब, अब मैं क्या बता रहा था, ध्यान सुनिएगा, ये एंगल के बारे में पता चल गया। अब छोटी सी एक बात और समझते हैं कि जब भी कोई दो एंगल ऐसे हैं, जैसे एक एंगल मान लो अल्फा है, अल्फा बोलें, बीटा बोलें, गामा बोलें, थीटा बोलें, कुछ भी बोलें, एक एंगल हमारा अल्फा है और एक एंगल हमारा बीटा है। कभी भी दो एंगल का सम यदि मुझे दिख रहा है 90 डिग्री, कभी भी दो एंगल का सम यदि हमें 90 डिग्री दिख रहा है तो उसको बोलते हैं क्या, हिंदी में बोलते हैं पूरक कोण, है ना, पूरक कोण, या फिर इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, इंग्लिश में हम बोलते हैं इसको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। और कभी भी हमें ऐसा दिख रहा है कि कोई दो एंगल है, सपोज हमारे पास एक मान लो क्या है, है ना, एक हमारे पास चलो वही है अल्फा और बीटा ही ले लेते हैं, अल्फा वन या बीटा वन ले लेते हैं, चलो एक अल्फा वन है और एक बीटा वन है, इनका सम यदि कितना है बेटा 180 डिग्री है, तो इसको हम बोलते हैं क्या, इसको बोलते हैं संपूरक कोण। पूरक और संपूरक जो है ना वो दो कोणों का सेट होता है, इंग्लिश में बोलते हैं सप्लीमेंट्री एंगल। कभी भी आपने देखा कि कोई दो एंगल का सम यदि आपको दिख रहा है कितना 90 डिग्री, तो वो दो कोण जो हैं जिनका सम 90 है वो एक दूसरे के पूरक कोण कहलाते हैं, है ना। और यदि कोई दो एंगल ऐसे हैं जिनका सम क्या है 180 डिग्री, तो वो दोनों एंगल जो होते हैं वो एक दूसरे के संपूरक कहलाते हैं। जैसे मैं आपसे बोलूं कि एक एंगल हमारा 10 डिग्री का है और मैंने बोला कि 10 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बता दो, 10 डिग्री का क्या बता दो बेटा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बता दो। तो आपको क्या सोचना है कि 10 में क्या जोड़े ताकि 90 आ जाए। तो 10 में क्या जोड़ेंगे आप, तो आप बोलेंगे 10 में हम 80 डिग्री जोड़ देंगे तो 90 आ जाएगा। तो 10 का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या कहलाएगा, 80 डिग्री। ऐसे मैंने फिर बोला आपसे कि 10 डिग्री एक एंगल है हमारा, इसका मुझे बताना है सप्लीमेंट्री एंगल। सप्लीमेंट्री संपूरक, संपूरक में देखो नाम बड़ा है संपूरक का, तो नाम बड़ा है तो बड़ा एंगल 180 होता है, पूरक में छोटा है तो 90 होता है, इसको ऐसे याद रख सकते हैं आप। तो सप्लीमेंट्री दी बताना है, तो ऐसे कोई दो एंगल जिनका सम क्या होता है, है ना, जिनका सम होता है 180 डिग्री, तो 10 डिग्री का जो सप्लीमेंट्री एंगल होगा वो होगा 170 डिग्री। इतनी बात समझ में आ गई? हाँ बता रहा हूं मैं ना, वर्टिकली ये सब चीजें हम देख रहे हैं बेटा, सब कुछ देख रहे हैं, ध्यान से देखिएगा अच्छे से। इतना समझ में आ गया? चलो अब एक और बात समझते हैं अपन, ध्यान से देखना। अभी मैंने क्या बोला कि दो लाइन यदि मान लो एक दूसरे को क्या कर रही है, प्रतिच्छेद कर रही हैं, तो इसको बोलते हैं प्रतिच्छेद बिंदु। जब कोई दो लाइन किसी बिंदु पर काटेंगी, एक लाइन ये है हमारी और एक लाइन ये है, जब भी कोई दो लाइन किसी बिंदु पर काटेंगी तो इसको बोलते हैं प्रतिच्छेद बिंदु, है ना, प्रतिच्छेद बिंदु। और जब दो लाइन काटती हैं तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे एंगल बन रहा है, एक एंगल ये बन रहा है, एक एंगल ये बन रहा है, एक एंगल यहाँ पे बनेगा और एक एंगल यहाँ बनेगा। तो ये जो एंगल होते हैं ना, जब भी दो लाइन काटेंगे तो ये वाले दोनों एंगल और ये वाले दोनों एंगल आपस में हमेशा बराबर होते हैं। मतलब यदि मान लो ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, ये यदि अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा। और आमने सामने के जो एंगल होते हैं ना, इसी को हम बोलते हैं क्या, इसी को हम बोलते हैं क्या, वर्टिकली अपोजिट एंगल, या फिर हिंदी में वो क्या बोलते हैं, शीर्षस्थ शीर्षाभिमुख कोण। ये जो हमारे है ना, अल्फा किसके बराबर होगा, ये अल्फा और ये अल्फा बराबर होंगे, और ये थीटा भी थीटा के बराबर होगा। इसको बोलते हैं इंग्लिश में वर्टिकली अपोजिट एंगल, हिंदी में बोलते हैं शीर्षाभिमुख कोण। क्या बोलते हैं बेटा? शीर्षाभिमुख कोण, जो एक दूसरे के मुख की ओर बनते हैं। जैसे इसका मुख ये है, इसका मुख ये है, तो आमने सामने के जो एंगल बनेंगे, ये तभी पॉसिबल होगा जब दो लाइन काटेंगे, और दो लाइन काटेंगे तो ये वाला एंगल, ये वाला एंगल बराबर होंगे, ये एंगल और ये एंगल बराबर होंगे। इसको बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल, है ना, शीर्षाभिमुख कोण। ठीक है, इतनी बात। चलो अब देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हम देखने वाले हैं, है ना। चलो सब लोग आ गए हैं, ध्यान से देखो अब जरा, गुड इवनिंग सभी को, ध्यान से देखो। और जिन बच्चों ने शुरू से नहीं देखा, एक बार बस बेसिक सी बातें मैंने बताई हैं हालांकि, है ना, आप एक बार चाहो तो वीडियो के एंड के बाद पूरा एक बार और देख लेना, ठीक है। चलो अब मैं क्या बता रहा था आपको, ध्यान सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता रहा हूं मैं। अभी मैंने बोला था कि ये हमारी दो क्या हैं, समानांतर लाइनें हैं, पैरेलल लाइन है, ठीक है, ये दो पैरेलल लाइन है। इनको हमने क्या किया, एक प्रतिच्छेदी रेखा यहां से गुजर गई, तो इसको क्या बोलेंगे, ये हमारी क्या है, पैरेलल लाइन है। इसको इस तरीके से शो करते हैं, मतलब ये लाइन यदि ए बी है और ये लाइन क्या है, सी डी है, तो ए बी है किसके पैरेलल बेटा, सी डी के, इसको ऐसा शो करते हैं। और ये हमारी सपोज लाइन क्या है, एक्स वाई, तो एक्स वाई को हमने क्या नाम दिया, X Y is a transversal line, X Y is a transversal line है, ये ट्रांसवर्सल लाइन है, तिर्यक छेदी रेखा है। तो जैसे ही आपने देखा तो यहाँ पे बहुत सारे एंगल बन रहे हैं, बहुत सारे क्या बन रहे हैं, एंगल बन रहे हैं। जैसे एक एंगल यदि इसको नाम देते हैं हम एंगल वन, इसको नाम देते हैं टू, इसको नाम देते हैं थ्री और इसको नाम दे देते हैं फोर। ध्यान से देखना, अगेन नीचे आते हैं, इसको फाइव, ये हो गया सिक्स, ये हो गया सेवन और ये हो गया एट, है ना। तो जो जो मैंने बता दिया ना वो ज्यादा नहीं बताऊंगा। देखो सबसे पहले आपने देखा ये दो लाइन काट रही हैं, तो एंगल वन और एंगल थ्री, एंगल वन और एंगल थ्री और एंगल दो और एंगल चार, ये क्या होंगे, शीर्षाभिमुख कोण होंगे। वन किसके बराबर होगा, तीन के बराबर होगा, दो बराबर होगा चार के, ऐसे यहाँ पे पांच बराबर होगा सात के और छह बराबर होगा आठ के। ये कौन से कोण हैं, शीर्षाभिमुख कोण है, है ना। चलो वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है ये तो, सीआरपीएफ का पेपर था, बहुत अच्छा गया है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है ये तो, है ना। मेहनत करते रहो, जो मंजिल आपने चाही है, है ना, सिलेक्शन लेना आपका जो मकसद है ना वो बिल्कुल पूरा होगा। हर मेहनत करने वाले बच्चों को रिजल्ट जरूर मिलता है, मगर थोड़ा सा धैर्य रखना है, थोड़ी सी मेहनत अच्छी करना है, है ना, और लगातार बने रहना है। मेहनत करते रहोगे, आज नहीं कल नहीं, आपको जरूर रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। बस मेहनत लगातार होनी चाहिए, कभी ब्रेक नहीं करना है। कम हो सकती है मेहनत आपकी, कम मतलब जैसे कभी कारण कुछ, अ, घर में काम आ गया, कुछ चीजें हो गई, मगर कंटिन्यूटी आपकी जो बरकरार होती है ना, उसका फायदा अलग ही होता है। और कभी इंतजार मत करा करो कि पेपर होगा, वैकेंसी आएंगी तब हम पढ़ाई शुरू करेंगे। लगातार मेहनत बनी रहनी चाहिए। आपका जो भी टारगेट है, जो भी मकसद है ना, उसकी तैयारी आपके दिल दिमाग में हमेशा रहनी चाहिए। हमेशा फोकस आपका कभी हटना नहीं चाहिए। कभी बहुत ज्यादा अर्जेंट काम है, कुछ चीजें हैं तो आप कम पढ़ो, मगर पढ़ो जरूर। लगातार गैप कर दोगे ना, क्योंकि बनने में जो समय लगता है ना, बिगड़ने में बिल्कुल समय नहीं लगता। आप दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन आप पढ़ाई ब्रेक कर दो, आप बिल्कुल जीरो लेवल पे आ जाओगे, है ना। इसलिए जरूरी है, है ना। चलो चलो देखो जरा ध्यान से, मैंने क्या बताया, ये हमारे चार एंगल हो गए। ये कौन कौन से एंगल थे? ये हमारे कौन से एंगल थे बेटा? शीर्ष अभिमुख कोण। अब एक बात बताओ, एक होता है संगत कोण। क्या होता है? संगत कोण। संगत कोण उनको बोलते हैं जो एक ही जगह पे बोलते हैं, एक ही जगह पे बनते हैं। संगत कोण जो एक ही जगह पे बनते हैं उसको बोलते हैं संगत कोण। जैसे एंगल वन जो है, एंगल वन में यहाँ पे बन रहा है, तो एंगल वन हमेशा किसके बराबर होगा? एक ही जगह पर बनने वाले कोण क्या कहलाते हैं? संगत कोण कहलाते हैं। तो वन जहाँ बन रहा है वहाँ पे पाँच बन रहा है, जहाँ पे दो बन रहा है वहाँ पे देखो छह बन रहा है, जहाँ पे तीन बन रहा है, एंगल तीन जहाँ बना वहाँ पे एंगल सात बन रहा है, और जहाँ पे एंगल क्या बना था, चार बना था, वहीं पे एंगल आठ बन रहा है। तो इसको क्या बोलते हैं बेटा? इसको हम बोलते हैं संगत कोण, है ना, करस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है, संगत कोण। अब सबसे मेन बात जो मैं बता रहा हूं, ध्यान सुनिएगा, ये जो एंगल है एंगल थ्री, ध्यान से देखना, सबसे मेन है ना, बहुत कंसेप्ट इसका यूज होता है। ये एंगल थ्री है, दो कंसेप्ट बहुत ही यूज होंगे। एंगल थ्री देख रहे हैं आप, और एक एक हम देख रहे हैं फाइव। ये जो एंगल थ्री है और ये जो एंगल फाइव है ना, ये भी हमेशा बराबर होते हैं। एंगल थ्री किसके बराबर होगा बेटा? एंगल फाइव के। इसको हम बोलते हैं अल्टरनेट एंगल, है ना, एकांतर कोण, अल्टरनेट एंगल। इसकी पहचान क्या है? इसकी पहचान भी बता रहा हूं, पहले देख लो, पूरा लिख लेते हैं। तीन किसके बराबर होगा? पांच के। और ये जो चार है ये किसके बराबर होगा? छह के। एंगल चार बराबर होगा एंगल छह के। इसको बोला जाता है क्या? अल्टरनेट एंगल, है ना, अल्टरनेट एंगल, या फिर हिंदी में क्या बोलते हैं? एकांतर कोण। इसकी पहचान यह है कि जब भी आपको कभी भी ऐसा दिख रहा है जेड बनते हुए दिखा, जेड बनते हुए, है ना, जेड बनते दिखे ये वाला एंगल, ये और ये वाला एंगल, इसी को हम बोलते हैं क्या? अल्टरनेट एंगल। जेड ऐसा भी बन सकता है, यदि जेड ऐसा बना है, ये दो लाइन पैरेलल होनी चाहिए मगर ध्यान रखना, तो ये वाला जो एंगल और ये वाला जो एंगल, ये भी क्या होंगे? बराबर होंगे। जेड सीधा बने या उल्टा बने, आप देखो ना, ये जेड ही तो बना है, ये जेड आपका बना, तो ये वाला एंगल और ये वाला बराबर होगा। यहां से भी जेड बना तो ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा। इसको हम क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं क्या? अल्टरनेट एंगल, है ना, एकांतर कोण। ठीक है, इतनी बात। चलो एक और मेन बात सुनिएगा, बहुत ध्यान सुनना, अच्छे सुनना। एंगल जो फोर है, ये जो एंगल फोर है और ये जो एंगल फाइव है, ये बन रहे हैं अंदर की ओर, तो इसको बोलते हैं आंतरिक कोण। एंगल फोर और, और एंगल फाइव, ये कौन से एंगल हैं? अंदर की ओर बन रहे हैं। ऐसे एंगल थ्री देखो और एंगल छह अंदर की ओर बन रहा है। तो जो आंतरिक कोण होते हैं ना, आंतरिक कोण, इनका सम हमेशा होता है कितना? आंतरिक कोणों का जो योग होता है, आंतरिक कोणों का योग जो होता है वो बेटा हमेशा होता है कितना डिग्री? 180 डिग्री। मतलब एंगल फोर अंदर बना, इसके यहाँ पे क्या बना? एंगल फाइव, एक ही लाइन तरफ है ना, ध्यान रखना। इनका सम क्या होगा? 180 डिग्री होगा। और ऐसे ही एंगल थ्री और angle six, angle three plus angle six, इनका सम होता है 180 डिग्री। कोण कितना होता है वो तय नहीं है, है ना, मगर सम हमेशा क्या होगा? 180 डिग्री होगा। इसको हम बोलते हैं आंतरिक कोण, है ना, जो अंदर की ओर बनते हैं, इंटीरियर एंगल।
हाँ ठीक है, वही राज भाई बोल रहे हैं आप, इनका पेयर का जो सम होता है ना वो हमेशा 180 डिग्री होता है। वेरी गुड, ठीक है, इतनी बात। चलो अभी तक मैंने क्या क्या बता दिया सर में आ गया। हम्म, और एक बात ध्यान रखा करो हमेशा कि कोई भी नई चीज है, जैसे कई बच्चों को ये दिक्कत दे रही है, मैं शुरू से बता रहा हूँ एडवांस में इसमें दिक्कत होती है, तो इसको दो बार पढ़ो, तीन बार पढ़ो, चार बार पढ़ो। कोई भी नई चीज आपको शुरुआत में दिक्कत देगी, मगर जब उसके आप फेमिलियर हो जाएँगे, है ना, तो वो चीज आपको आसान लगने लगेगी। क्या बोला मैंने, ध्यान सुनना, सबसे मेन चीज है ये सबसे ज्यादा यूज होता है अल्टरनेट एंगल, ये वाला और ये वाला, जहाँ जेड बनते दिखे वो एंगल बराबर होते हैं। दूसरी बात, जो अंदर की ओर, अंदर की ओर कोण बनते हैं, ये बाहर कोण है या आंतरिक कोण है, आंतरिक कोणों का सम हमेशा क्या होता है, 180 डिग्री होता है। ठीक है, इतनी बात। चलो यहाँ तक बात आपको मेरे ख्याल से उम्मीद है क्लियर हो गई है, है ना। तो इतनी प्रॉपर्टी जो हमने अभी तक पढ़ी है उस पर कुछ क्वेश्चन करेंगे पहले हम, फिर आगे बढ़ते हैं। और क्या करेंगे हम, देखो कंसेप्ट तो बहुत सारे हैं, मगर जितने क्वेश्चन हमारे सामने आएँगे ना उसमें जो कंसेप्ट लगेगा वो फिर आपको मैं बताते जाऊँगा, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन देखेंगे हम, ध्यान से देखना, इसमें हमें क्या बताना है, सुनिएगा ध्यान से। सबसे पहले यहाँ पे बोला क्या है, कुछ बातें यहाँ पे लिखी नहीं है, है ना, मैं लिख देता हूं आपको। चलो यहाँ पे देखो, पहली बात यह है कि दो लाइन जो आपको दिख रही है ना, देखिएगा दो लाइन आपको दिख रही है, एक पीक्यू है, एक एसटी है, और एक लाइन क्या है, एनएम है। ये तीनों ही लाइन पैरेलल हैं। कैसी हैं? पीक्यू लाइन किसके पैरेलल है, एनएम के, और एनएम भी पैरेलल है किसके, एसटी के। ये तीनों लाइन क्या है, पैरेलल है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पे हमको कौन सा एंगल निकालना है, एंगल क्यू आर एस, ये वाला जो एंगल है ना, ये निकालने को आपको बोला, ये वाला एंगल। चलो ध्यान से देखो जरा, अच्छे से बताओ क्या आंसर आएगा फटाफट। Thank you Reshma. चलो देखिए जरा, सबसे पहले एक बात बताओ, ये तीनों लाइन मैंने बता दिया पैरेलल हैं, ध्यान से देखना अच्छे से। अब ये एंगल बेटा 110 डिग्री का है। अभी मैंने एक बात बताई थी, देखो मैं साथ साथ आपको बता रहा हूं कि स्ट्रेट लाइन में जो एंगल बनता है ना, कितने भी एंगल बना लो, स्ट्रेट लाइन में यदि बने हैं तो तीनों का सम, चारों का सम, जितने भी एंगल बनेंगे 180 डिग्री होता है। अब एक बात बताओ, ये स्ट्रेट लाइन है कि नहीं? अब ये स्ट्रेट लाइन है, ये एंगल 110 डिग्री का है और ये दो लाइन दोनों पैरेलल हैं, तो जब ये 110 डिग्री है तो ये एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों का सम क्या होगा? तो इन दोनों का सम हमेशा होगा 180 डिग्री। ये 110 है तो बताओ बचा कितना, तो ये एंगल हो जाएगा 70 डिग्री का। ऐसे ही बताओ ये 130 है और ये वाला जो एंगल होगा, ये वाला एंगल है ना, ये वाला एंगल 130 ये है, तो ये इसका क्या है, आंतरिक कोण है, और आंतरिक कोणों का सम होता है कितना, 180 डिग्री। तो 130 ये है तो इसको 50 होना पड़ेगा। अब ये कंप्लीट एंगल जो है वो 180 है, यहाँ 70 है, यहाँ 50 है, मतलब 120 तो है, तो 120 यदि यहाँ है तो यहाँ कितना होना पड़ेगा बेटा? 60 डिग्री। तो Q R S, Q R S ये हमारा होगा 60 डिग्री, ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर होगा। ठीक है, चलो क्लियर है, क्वेश्चन का आंसर आया। क्वेश्चन को आप भी देखो, कोशिश करो सॉल्व करने की, और नहीं बने ना तो ध्यान से देखो, बस क्वेश्चन को जब तक देख लो, आपसे बिल्कुल भी नहीं बना क्वेश्चन देखो बस कि क्वेश्चन में क्या-क्या दिया है, क्या, ताकि जब मैं समझाऊँगा ना तब आपको चीजें क्लियर हो जाए। ठीक है, आगे सर में वही का वही कंसेप्ट लगा जो अभी जस्ट मैंने बताया था। फिर से देखो एक बार, ये एंगल और ये लाइन दोनों पैरेलल थी, ये आंतरिक कोण है, ये आंतरिक कोण है। ये यदि मान लो 110 है तो इनका सम अभी पढ़ा आपने कितना होता है 180, तो इसको 70 होना पड़ेगा। ये 130 है, इन दोनों का सम भी 180 होना पड़ेगा, इसको 50 होना पड़ेगा। अब 70 यहाँ, 50 यहाँ, 120 की बात पता चल गई। और पूरा जो एंगल है वो 180 का है। स्ट्रेट लाइन में जो एंगल बनता है वो 180 डिग्री का होता है। 180 में से 120 यहाँ है तो बाकी कहाँ है, बीच में है, 60 है। ठीक है, वेरी गुड, है ना, 60 डिग्री आंसर हमारा आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए आप भी कोशिश करो क्वेश्चन को देखने की, समझने की, है ना। देखिए जरा ध्यान से देखो क्वेश्चन नंबर 2, हम्म। दो लाइन आपको दी है के और एल जो समानांतर हैं, पैरेलल हैं। ए डिग्री प्लस बी डिग्री का मान आपको बताना है। चलिए जल्दी बताइए मुझे आंसर, देखिए जरा इसका आंसर बताने की कोशिश करिए। हम्म, आया आंसर? डायग्राम को अच्छे से देखो, क्या प्रॉपर्टी दी है, पैरेलल है कि नहीं है, है ना, सब चीजें दी है। और जो चीजें आपने पढ़ी है ना, सचिन यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा तो नहीं पढ़ाया है, है ना। सचिन ने पूछा था, मैं नहीं देख पाया आपका कमेंट। कुछ चैप्टर हैं ऐसे जो छोटे, मतलब थोड़ा बहुत पढ़ाए हैं, बाकी बहुत डिटेल में नहीं पढ़ाया। वेरी गुड, संदीप का आंसर आ गया है 45 डिग्री। चलो चेक करते हैं। देखिए सबसे पहले बताओ, दो लाइन पैरेलल हैं। अब जब ये दो लाइन पैरेलल हैं, समानांतर हैं, तो अभी वही कंसेप्ट लगेगा जो हमने पढ़ा था, है ना। दो तीन चीजें पढ़ी थी हमने। देखिए कभी भी एक चीज और ध्यान रखो, GEOMETRY में हम कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। दो लाइन पैरेलल हैं तो यदि हम एक लाइन और यहां से पैरेलल खींच दें, ये लाइन मैंने एक पैरेलल खींच दी, देखिएगा हमने क्या किया, दो लाइन पहले से पैरेलल थी, एक लाइन और पैरेलल खींच दी। अब जैसे ही आपने एक, एक लाइन पैरेलल खींची तो एक बात बताओ, ये क्या है हमारी, ये एक ऐसी तिरछी रेखा है, और जब भी एक लाइन ऐसी होती है तो ये वाला एंगल कितना है बेटा, बी का है। तो जब ये एंगल बी का है तो ये वाला जो एंगल होगा ये कौन सा होगा, इसका आंतरिक कोण होगा। और आंतरिक कोणों का जो सम होता है, सॉरी सॉरी सॉरी, यहां पे कंसेप्ट कौन सा लगेगा, जेड वाला। कौन सा वाला, देखो सुनो जरा ध्यान से देखना, ये हमारे पास जो लाइन है ये ए डिग्री का है, ये वाला एंगल ए डिग्री का है, ये वाला एंगल ए डिग्री का है ना। देखो सुनना जरा अच्छे से, ये हमारा एंगल जो है ये एंगल बी डिग्री का है, ये एंगल यदि बी डिग्री का है तो यहां पे जो एंगल आएगा, यहां पे देखो ये जेड बनते दिख रहा है आपको, ये जेड बन रहा है, और जब भी जेड बनेगा तो सेगमेंट, अ, कंसेप्ट लगेगा एकांतर कोण वाला। ये एंगल यदि बी है तो ये वाला जो एंगल होगा यहां से लेके यहां तक, ये छोटा सा एंगल जो यहां बनेगा ये भी बी डिग्री का होगा। बोलो हाँ या ना, इसको हटा दो अभी ना, ये भी बी डिग्री का होगा, ठीक है। और ये एंगल यदि मान लो ए डिग्री का, ये एंगल यदि ए डिग्री का तो देखो फिर से जेड बना के नहीं बना, ये जेड बना, तो ये एंगल भी कितना होगा बेटा, ए डिग्री होगा। और ये ए डिग्री है, ये बी डिग्री है, तो ए प्लस बी कितना हो गया, ए प्लस बी की वैल्यू दी है ना आपको 45 डिग्री। देखो मैं यहां समझाता हूं, वहां पे थोड़ा होच-पोच हो रहा है। हमारा डायग्राम कैसा था, एक लाइन ये थी, एक लाइन ये थी, ठीक है। अब बीच में एक आपको ऐसा एंगल दिया है, ऐसा वाला, और इसकी वैल्यू क्या दी है आपको 45 डिग्री, इसकी वैल्यू आपको 45 डिग्री है। इसका मान क्या दिया था बेटा, ए डिग्री, इसका मान क्या दिया था आपको, बी डिग्री। अब मैंने बोला कि हम GEOMETRY में कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, तो हमने क्या किया, ये दोनों लाइन के बीच में एक लाइन और खींच दी और ये भी पैरेलल है। अब सोचो आप जरा कि ये यदि बी डिग्री है, ये देखो जेड बनते दिखा, ये जेड बन रहा है, देखो यहाँ ये जेड बन रहा है आपका, तो जब ये बी डिग्री है तो इसको भी बी डिग्री होना पड़ेगा इतने भाग को। ये ए डिग्री है, ये फिर से जेड बना तो इतने भाग को ए डिग्री होना पड़ेगा, और इतने भाग का समी कितना है, 45 है, और ए प्लस बी का समी तो पूछा है आपसे, तो A degree plus B degree की वैल्यू क्या आएगी, 45 डिग्री। हाँ, एक अंतर कोण का कंसेप्ट लगेगा, है ना, इनका जो सम हो जाएगा वो 45 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। संदीप का, रेशमा का, राज का आंसर आ चुका है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड वाला। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, ध्यान से देखो जरा, अच्छे से बताओ इसका। हम्म, बताइए।
चलिए देखिए बेटा, सबसे पहले यहाँ पे क्या पूछा है, दिए गए चित्र में ए बी पैरेलल है डी की, एक्स का संपूरक बताना है। एक्स नहीं बताना, एक्स का क्या बताना है, संपूरक एंगल बताना है। एक्स का संपूरक बताना है आपको, एक्स का क्या बताना है, संपूरक। देखो इस डायग्राम को मैं यहाँ पे बना देता हूँ एक बार फिर से, थोड़ा सा अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको। देखिएगा, तो ये आपकी एक लाइन थी ए बी, है ना, ऐसा कुछ हो रहा है, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। एक लाइन ये थी, एक लाइन ये थी और एक लाइन ऐसी थी, ठीक है इतनी बात। ये लाइन पैरेलल है ए बी, ये पैरेलल है, है ना, ये वाली और ये वाली दोनों पैरेलल है, ये बता दिया, ठीक है। दो एरो बनाते हैं तो पैरेलल का साइन हो जाता है। ये कितने का है, फोर एक्स का है, ये कितने का है, थ्री एक्स का है। मैंने अभी क्या बताया कि GEOMETRY में हमें कंस्ट्रक्शन करना पड़ता है, और ये फाइव एक्स का है, ध्यान रखना, ये पूरा फाइव एक्स है ना, पॉइंट सी भी दिख रहा है आपको, ठीक है। और हमें बताना है एक्स का, चलो ध्यान से देखना, फिर से मैंने वही बोला कि हमने क्या किया, ये जो लाइन थी ना, इसके पैरेलल एक लाइन और खींच दी यहाँ से, बिल्कुल बीच में से जाती है, बीच में से जा रही है, ध्यान रखना, एक लाइन हमने बिल्कुल पैरेलल खींच दी जो बीच में से जा रही है, ठीक है। अब जब ये पैरेलल लाइन आपने खींची तो ये बताओ ये कितना है, थ्री एक्स है, तो ये भी थ्री एक्स होगा क्या? यदि ये थ्री एक्स है तो इसको भी थ्री एक्स होना पड़ेगा, हाँ या ना? ये थ्री एक्स है तो इसको भी थ्री एक्स होना पड़ेगा। और ये टोटल था कितना, फाइव एक्स था, देखो ना टोटल फाइव एक्स था, फाइव एक्स में से यदि थ्री एक्स यहाँ पे आ गया तो बाकी क्या टू एक्स यहाँ पे होगा कि नहीं होगा? ये टू एक्स होगा, तभी तो फाइव एक्स आएगा। यदि टोटल हमारे पास फाइव एक्स है, उसमें से ये थ्री एक्स, ये थ्री एक्स, तो ये कितना बचा, फाइव एक्स में से थ्री एक्स तो टू एक्स बचा। अब ये देखो, ये दो लाइन फिर से पैरेलल है, ये दो लाइन यदि पैरेलल हैं तो ये एंगल और ये एंगल, ये कौन से एंगल है, आंतरिक कोण है। और आंतरिक कोणों का जो सम होता है, आपने अभी पढ़ा है, वो हमेशा क्या होता है, 180 डिग्री होता है। तो इन दोनों का जो सम आ रहा है वो आ रहा है सिक्स एक्स, और सिक्स एक्स की वैल्यू क्या है, 180 डिग्री है। तो यहाँ से आप देखेंगे एक्स की वैल्यू आपके पास आ जाएगी 30 डिग्री, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू 30 डिग्री आ गई है, पूछा क्या है आपसे, एक्स का संपूरक कोण आपसे पूछा है। संपूरक का मतलब मैंने अभी बताया था, ऐसे कोई दो कोण जिनका सम क्या हो, 180 डिग्री हो। तो यदि एक 30 है तो बाकी को कितना होना पड़ेगा बेटा, 150 डिग्री होना पड़ेगा। 150 है, बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी में आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी 150 डिग्री। बताइए क्लियर हुआ?
बोलो क्लियर है? हम्म, 150 डिग्री रेशमा का आंसर आ गया है, राज का भी आ गया है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, देखें आगे अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। क्या बताया मैंने फिर देखो, दो लाइन पैरेलल थी। जब ये दो लाइन पैरेलल थी तो हमने पहले ये देखा कि ये वाला जो एंगल है थ्री एक्स है, है ना, तो पैरेलल लाइन खींचेंगे तो ये एंगल भी थ्री एक्स होगा। यदि ये पूरा फाइव एक्स था जिसमें से थ्री एक्स यहाँ है तो टू एक्स बचेगा ऊपर। अब ये जो एंगल है दो, ये आंतरिक कोण है और इंटीरियर एंगल का सम हमेशा क्या होता है, वन एटी डिग्री होता है। तो इनका सम कितना है, वन एटी डिग्री, और सम है कितना, सिक्स एक्स। तो सिक्स एक्स यदि वन एटी, एक्स बराबर तीस, एक्स बराबर तीस, एक्स नहीं पूछा है, एक्स का पूछा है सप्लीमेंट्री। ऐसे कोई दो एंगल जिनका सम होता है 180 डिग्री, वो एक दूसरे के सप्लीमेंट्री होते हैं। तो जब एक तीस है तो उसका 150 आंसर आएगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, देखिएगा। चलो अगली बात पे आते हैं अपन, ध्यान सुनना है ना, अगले क्वेश्चन से पहले कुछ बातें हम समझेंगे, सुनिए। ये सब में आ गया, अगली बात पे आते हैं अपन। देखो यदि हम बात करें त्रिभुज की, है ना, त्रिभुज की कुछ बात कर रहे हैं अपन। त्रिभुज मतलब क्या होता है, त्रि मतलब तीन, भुज मतलब भुजाएँ। ऐसी कोई भी आकृति जो तीन भुजाओं से मिलकर बनती है उसको बोलते हैं त्रिभुज। क्या बोलते हैं? ऐसी कोई भी आकृति जो तीन भुजाओं से मिलकर बनती है इसको बेटा क्या बोलते हैं, त्रिभुज बोलते हैं। त्रिभुज में क्या होता है कि जो आंतरिक कोण होते हैं, ये जो आंतरिक कोण है, है ना, A degree, B degree, C degree, इनका सम हमेशा होता है 180 डिग्री। कोई भी त्रिभुज हो, आंतरिक कोणों का सम हमेशा क्या होता है, तो आप बोलेंगे 180 डिग्री होता है। ठीक, इतनी बात, 180 डिग्री होगा। क्लियर है? अब यदि आंतरिक एंगल का सम 180 डिग्री होता है तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ से सी डिग्री की वैल्यू क्या आएगी, सी डिग्री की वैल्यू क्या आएगी, सी की वैल्यू क्या होगी, तो आप बोलेंगे 180 माइनस ए माइनस बी, या फिर ए प्लस बी को इसमें से क्या कर दें, घटा दें। ए प्लस बी को क्या कर दें, घटा देंगे। ठीक है, इतनी बात। ए प्लस बी से को हमने क्या कर दिया, घटा दिया। ठीक है, तो सी डिग्री की जो वैल्यू होती है, ये मतलब ये जो सी डिग्री की वैल्यू है ना, सुनना ध्यान से, सी डिग्री की वैल्यू बताओ क्या होती है। सी डिग्री की जो वैल्यू होती है, ये वाला जो एंगल है वो वन एट्टी माइनस ए बी होता है। वन एट्टी माइनस, इसकी वैल्यू आ गई one eighty minus A plus B, one eighty minus, अब ए प्लस बी है ना, ए प्लस बी ये जो है, ये वाला एंगल क्या होता है, बाह्य कोण। क्या होता है, इसकी जो वैल्यू होगी, ये पूरा एंगल बताओ कितने का बेटा, ये पूरा एंगल जो बना है वो कितने का बना, ये पूरा एंगल जो बना है वो कितने का बना है, ये पूरा एंगल जो बना है ये है 180 डिग्री का। तो यदि ये सी डिग्री है तो सी यदि घटा लोगे तो ये क्या 180 माइनस सी होगा। मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, ध्यान सुनना। पूरा यदि मान लो 180 डिग्री का है और ये सी डिग्री है तो ये 180 माइनस सी होगा, क्या बोलो? टोटल 180 में से ये वाला घटा दो तो 180 माइनस सी होगा। और यहां से आप देखोगे, यहां से देखो जरा, 180 माइनस सी डिग्री, यदि सी को बाहर ले जाए तो इसकी वैल्यू क्या होती है, ए प्लस बी होती है। तो ये जो बाह्य कोण था इसका मान किसका है, ए प्लस बी के बराबर है। तो कंसेप्ट ये होता है कि त्रिभुज का कोई भी जो बाह्य कोण होता है, जो बाहर की तरफ बन रहा है, बाहर की ओर जो त्रिभुज बनता है, है ना, बाहर की ओर जो एंगल बनता है उसकी वैल्यू हमेशा बाकी दो कोणों के योग के बराबर होती है। ये बाह्य कोण बनेगा, इसकी वैल्यू इसके बराबर होगी। यदि हम यहाँ पे बाह्य बना दें तो इसकी वैल्यू इन दोनों के बराबर होगी। यहाँ पे यदि आप बाह्य कोण बना देंगे ना, एक लाइन ऐसी, एक लाइन ऐसी, ऐसी बना देंगे आप ऐसी, है ना, इसको ऐसे खींचना पड़ेगा, इसको ऐसी, सॉरी, ये लाइन आपकी ऐसी जाएगी, है ना, तो ये लाइन फिर आपकी ऐसी चली जाएगी। इसकी जो वैल्यू होगी ये वाले एंगल की, वो इन दोनों एंगल के बराबर होगी। बाह्य कोण का जो मान होता है वो शेष दो अंतः कोणों के योग के बराबर होता है, पहली प्रॉपर्टी ध्यान रखना, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी, त्रिभुज के तीनों एंगल का सम मैंने क्या बताया, 180 डिग्री होता है। अब त्रिभुज में क्या होता है, तीन प्रकार के त्रिभुज होते हैं। एक हमारा क्या होता है, न्यून कोण त्रिभुज, जिसके तीनों जो एंगल है ना, ये वाले जो एंगल हैं वो हमेशा न्यून कोण होंगे। न्यून कोण मतलब 90 से छोटे होंगे, इसका मान 90 से छोटा, इसका मान 90 से छोटा, इसको बोलते हैं न्यून कोण त्रिभुज। एक एंगल होता है हमारा right angle triangle. Right angle triangle में क्या होता है बेटा कि एक एंगल कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है, इसको बोलते हैं समकोण त्रिभुज। और बाकी दोनों का जो सम है वो 90 होगा। और तीसरा होता है अधिक कोण त्रिभुज, इसमें क्या होगा कि एक कोण जो है आपका 90 से बड़ा होना जरूरी है। ये होता है न्यून कोण, जिसमें तीनों एंगल क्या होंगे, 90 से छोटे होंगे। ये होगा आपका समकोण, जिसमें एक एंगल आपका 90 का होगा। और ये आपका होता है क्या, अधिक कोण, जिसका मान 90 से बड़ा होना जरूरी है। अधिक कोण में एक एंगल 90 से बड़ा होगा, न्यून कोण में तीनों 90 से छोटे होंगे और इसमें एक एंगल 90 का होगा। अब देखो पाइथागोरस का थ्योरम तो सबने पढ़ा है। यदि हम क्या बोलते हैं, ये त्रिभुज का नाम देते ए बी सी, या फिर इसको ऐसा ले लें, ये हो गया ए, ये बी और ये सी, है ना। तो ये सी है, इसको बोलते हैं वर्टेक्स। इसके सामने की साइड को हमने स्मॉल सी नाम दिया, ए के सामने की साइड को स्मॉल ए नाम दिया और इसके सामने की साइड को हमने स्मॉल बी नाम दिया। तो ये तीन साइड है, small A, small B, small C, तीन साइड है हमारी त्रिभुज की। तीन साइड में क्या होता है, इससे पहले चलो एक छोटी सी बात सुनो, इससे पहले एक बात बताता हूं मैं आपको। त्रिभुज में तीन साइड होती है ना, तीन साइड होती है कौन सी, यदि ये ए है, ये बी है और ये सी है। ए के सामने की साइड को स्मॉल ए नाम दिया, बी के साइड को नाम स्मॉल बी दिया और इसको नाम दिया हमने सी। तो यदि हमें ये पता चल गया कि एंगल बी सबसे बड़ा है, एंगल बी सबसे बड़ा है, तो सबसे बड़े एंगल के सामने की भुजा सबसे बड़ी होती है और सबसे छोटे एंगल के सामने की भुजा सबसे छोटी होती है। यदि आपको पता है कि ये एंगल सबसे बड़ा है तो 100% ये साइड भी सबसे बड़ी होगी, और यदि पता है कि ये एंगल सबसे छोटा है तो इसके सामने की साइड सबसे छोटी होगी।
बड़े एंगल के सामने की भुजा बड़ी, छोटे एंगल के सामने की भुजा छोटी होती है। इसका अपोजिट भी ट्रू है। अपोजिट क्या होगा कि बड़ी साइड के सामने के एंगल सबसे बड़ा होता है, छोटी साइड के सामने का एंगल सबसे छोटा होता है। ठीक इतनी बात। दूसरी बात, त्रिभुज में एक प्रॉपर्टी होती है कि किन्हीं भी दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से क्या होता है बेटा, बड़ा होता है। त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होता है। ठीक है। या फिर दूसरी बात, त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं का जो अंतर है वो हमेशा तीसरी भुजा से छोटा होता है, ये भी ध्यान रखना। त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं का अंतर हमेशा तीसरी भुजा से छोटा होता है, मतलब अंतर बड़ा होगा, ये कंसेप्ट ज्यादा लगेगा। त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होना जरूरी है। तीन भुजा तीन कोण होते हैं, है ना, ट्रायंगल में, ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, चल अब मैं क्या समझा रहा था, ये तीनों भुजाएँ समझ में आ गई आपको। यहाँ पे जाओ जरा, देख ये तो समकोण त्रिभुज में क्या होगा, ये पाइथागोरस का थ्योरम आपको याद है कि सी स्क्वायर किसके बराबर होगा, सी मतलब ये एंगल सबसे बड़ा तो ये सामने की साइड सबसे बड़ी है। सी को मैं मान के चल रहा हूं C is a largest side, A B C, C में क्या है, C is a largest side, C हमारी सबसे बड़ी भुजा है, इसको मैं ऐसा मान के चल रहा हूं तीनों के लिए, है ना। इसको भी नाम दे देते चलो ए बी सी, तो ये सी हो जाएगा, ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा। ऐसे इसको नाम दे दें, ये सी है, ये ए है और ये बी है, तो ये साइड सी होगी, ये साइड ए होगी और ये साइड बी होगी। तो त्रिभुज में ध्यान रखना, अच्छे सुनना, हमें ये कब पता चलता है कि त्रिभुज कौन सा है। देखो कई बार क्या आएगा, क्वेश्चन ऐसा आएगा कि तीन साइड दे देगा, कोई भी तीन साइड दे देगा आपको, और तीन साइड आपको देगा ना ए बी सी तीन साइड, और आपको ये पता करना पड़ेगा, क्वेश्चन ऐसे बनते हैं कि वो त्रिभुज है कौन सा, वो त्रिभुज समकोण त्रिभुज है, वो त्रिभुज अधिक कोण त्रिभुज है या फिर न्यून कोण त्रिभुज है। तो इसके लिए रूल होता है, रूल क्या होता है ध्यान सुनो। यहाँ पे सी को मैं क्या मान रहा हूं, C is a largest side, तो कभी भी सी स्क्वायर, सी स्क्वायर मतलब कर्ण का वर्ग यदि लंब का वर्ग, लंब क्या है यहाँ पे बी है, सी का स्क्वायर यदि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के जस्ट बराबर है, ऐसा आपने देखा कि बराबर है, तो जब ये बराबर होगा ना तो निश्चित रूप से वो कौन सा त्रिभुज होगा बेटा, समकोण त्रिभुज होगा। कभी भी आपने देखा कि सी स्क्वायर जो है, सी मतलब सबसे बड़ी भुजा, इसका मान जो है ए स्क्वायर और बी स्क्वायर मतलब बाकी भुजाओं के वर्गों के योग से क्या है, बड़ा है, तो कभी भी आपने देखा बड़ा है तो वो कौन सा त्रिभुज होगा बेटा, अधिक कोण त्रिभुज होगा। और यदि आपने देखा कि सबसे बड़ी भुजा का जो वर्ग है वो बाकी दो भुजाओं के वर्गों के योग से क्या है बेटा, छोटा है, छोटा है, तो वो होगा न्यून कोण त्रिभुज। ये तीनों बातें आप ध्यान रखेंगे, इससे आप ये पहचान पाएँगे कि त्रिभुज है तो कौन सा त्रिभुज है। यदि बराबर है बड़ी भुजा का वर्ग बाकी दो भुजाओं के योग के तो समकोण है, बड़ी भुजा का वर्ग बाकी दो भुजाओं के योग से बड़ा है, है ना, तो वो कौन सा त्रिभुज है, अधिक कोण है। और यदि बड़ी भुजा का वर्ग बाकी दो भुजाओं के वर्गों के योग से छोटा है तो वो होता है न्यून कोण त्रिभुज। इतनी बात समझ में आई? हाँ, अब देखो जरा इस क्वेश्चन पे आ जाओ जरा, आप सब लोग इसको पढ़ो एक बार, जल्दी से बताओ मुझे क्या आंसर आएगा। भुजा दे या भुजाओं का अनुपात दे, दोनों में आप ये कंसेप्ट लगा सकते हो।
अनुपात में जो बड़ा दिखेगा वो बड़ी भुजा है। बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या आएगा। हम्म, बताइए। राज, संदीप, रेशमा, देखते हैं कौन पहले बताता है। कौन सा त्रिभुज होगा? सचिन, है ना, और कौन कौन है? जल्दी फटाफट देखते हैं कौन पहले आंसर दे पाता है। प्रॉपर्टी जब तक आपके दिमाग में नहीं होगी क्वेश्चन आपसे नहीं बनेगा। बिना प्रॉपर्टी के GEOMETRY करना संभव नहीं है। GEOMETRY हुआ, ट्रिग्नोमेट्री हुआ, सी बता रहे हैं बेटा राज, सी मतलब ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। चलो चेक कर लेते हैं, बाकी बच्चे देखो क्या बताते हैं। अधिक कोण, मैंने अभी क्या प्रॉपर्टी बताई, सुनो, मैंने ये प्रॉपर्टी बताई अधिक कोण, वेरी गुड, है ना। मैंने ये प्रॉपर्टी बताई कि जब भी कोई त्रिभुज में तीन भुजाएँ दी हैं, ये चेक करना है कि वो त्रिभुज है तो कौन सा त्रिभुज है। तो कुछ नहीं करो, भुजाओं का वर्ग करो। यदि बड़ी भुजा का वर्ग बाकी दो भुजाओं के वर्ग के बराबर है तो समकोण है त्रिभुज, है ना। समकोण मतलब राइट एंगल ट्रायंगल है। बड़ी भुजा का वर्ग बाकी दो भुजाओं के वर्ग से बड़ा है, है ना, बड़ा है तो क्या होगा बेटा, वो अधिक कोण त्रिभुज होगा, और छोटा है तो छोटा मतलब न्यून कोण त्रिभुज होगा। तो तीन भुजाएँ क्या दी थी यहाँ पे आपको, देखिएगा, तीन भुजाएँ आपको दी हैं यहाँ पे, थ्री, फोर और सिक्स। यहाँ पे सिक्स आपका सी होगा, बाकी दो भुजाएँ फिक्स नहीं होती, मगर ये फिक्स होगा सी। तो हमें देखो चेक करना क्या, सी स्क्वायर और ए स्क्वायर और बी स्क्वायर को चेक करते हैं, इन दोनों का सम होगा, ये तो तय है। अब बताओ सी की वैल्यू क्या है, छह, छह का स्कोर क्या होता है बेटा, छत्तीस होता है। ए का स्कोर मतलब तीन का स्कोर क्या होता है, नौ होता है। चार का स्कोर सोलह होगा, तो बताओ ये कितना आ रहा है, ये तो छत्तीस फिक्स है, और ये कितना आ रहा है, नौ और सोलह पच्चीस है। तो बताओ ये छत्तीस बड़ा है कि पच्चीस बड़ा, तो आप बोलेंगे छत्तीस पच्चीस से बड़ा है, ये इससे बड़ा है, ये इससे बड़ा है। और जब ये बड़ा है, बड़ा कब होता है, अधिक कोण त्रिभुज में। अधिक कोण त्रिभुज मतलब ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, obtuse angle triangle. Very good, सभी का आंसर ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल आ गया था, है ना।
वेरी गुड रेशमा, सचिन, है ना, राज, संदीप, सभी का आंसर आ चुका था। वेरी गुड। सबसे पहले राज का आया था ना। चलो आगे बढ़े फिर। तो ऐसे चेक किया जाता है कि कौन सा त्रिभुज कौन सा है, है ना। कभी भी यदि बराबर है तो समकोण है, छोटा है तो न्यून कोण त्रिभुज है, और बड़ा है तो अधिक कोण त्रिभुज है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलो अब एक और प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे। सबसे पहले देखो यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है माध्यिका, है ना। अब मैं आपको बताऊंगा चार प्रकार के हमारे सेंटर होते हैं। किसी भी त्रिभुज को जब आप देखोगे ना तो त्रिभुज में क्या होते हैं, केंद्र होते हैं, सेंटर होते हैं, और सेंटर होते हैं चार प्रकार के। मैं चारों आपको एक साथ नहीं बताऊंगा, जो आएगा ना उसको बताते जाऊंगा और बच जाएगा तो लास्ट में बता दूंगा। देखो ये हमारा एक त्रिभुज है, ये सपोज त्रिभुज क्या है हमारा, ए बी सी, ठीक है, ध्यान सुनना, ये हमारा एक त्रिभुज है ए बी सी। अब इस ए बी सी में क्या होता है, माध्यिका क्या होता है, पहले इसकी बात समझते हैं। माध्यिका क्या होती है, माध्यिका को इंग्लिश में बोलते हैं मीडियन। क्या बोलते हैं, माध्यिका को इंग्लिश में बोलते हैं मीडियन। मीडियन क्या चीज होती है कि जब हम सामने वाली भुजा पर, सामने वाली भुजा पर एक ऐसी लंब खींच दें, एक ऐसी लाइन खींच दें, सॉरी लंब नहीं बोलेंगे, एक ऐसी लाइन खींच दें जो सामने वाली भुजा को क्या कर दे, दो बराबर भागों में बांट दे, इसी को हम बोलते हैं मीडियन। क्या बोलते हैं, जब हम सामने वाली साइड पर ऐसी कोई लाइन खींचते हैं, ऐसा कोई लाइन खींच दें, है ना, ऐसी कोई परपेंडिकुलर लाइन, अ, खींच दें या फिर ऐसी कोई लाइन खींच दें जो सामने वाली साइड को क्या कर दे, दो बराबर भागों में बांट दे, इसी को हम बोलते हैं क्या, मीडियन। क्या बोलते हैं, मतलब यदि सपोज ये हमारा पूरा कितना था, ए था, कितना था, तो ये आपका ए बाई टू हो जाएगा और ये भी ए बाई टू हो जाएगा। माध्यिका मतलब मध्य में जाके मिले, ठीक है। तो हमने क्या किया कि इस त्रिभुज में, थोड़ा सा फिर से मैं त्रिभुज बनाता हूं अच्छे से, ये त्रिभुज हमने ऐसा बनाया। इस त्रिभुज में हमने क्या किया कि यहां से एक लाइन खींची जो इसको सामने वाली भुजा को दो भागों में बांट रहा है, एक लाइन हमने यहां से खींची जो सामने वाली भुजा को फिर से दो भागों में बांट रहा है, और एक लाइन यहां से खींची। मतलब तीनों वर्टेक्स से, तीनों वर्टेक्स से हमने सामने वाली भुजा पर क्या खींच दी है, माध्यिका खींच दी है। क्या खींच दी है, तीनों ही वर्टेक्स से, इसको बोलते हैं वर्टेक्स बेटा, है ना। त्रिभुज का जो ये होता है ना, ये इसको बोलते हैं वर्टेक्स, शीर्ष, मैंने आपको पहले भी बताया। तो तीनों शीर्षों से हमने सामने वाली भुजा पे क्या खींच दी, माध्यिका खींच दी। ये क्या था हमारा, सपोज एबीसी था, तो ये दो भागों में बट जाएगा, ये भी दो भागों में बटेगा, ये भी दो भागों में बटेगा, मध्य में जाके मिलेगा। अभी जो तीनों माध्यिकाएं होती हैं ना, तीनों माध्यिकाएं हमेशा कहाँ मिलती हैं, एक बिंदु से होकर गुजरती हैं। तीनों माध्यिकाएं एक बिंदु से होकर गुजरती हैं। हाँ, तीनों माध्यिकाएं एक बिंदु पर हो मिलती हैं, और जिस बिंदु पर ये मिलती है ना, इसी बिंदु को हम बोलते हैं क्या, केंद्रक। इसी बिंदु को हम बोलते हैं क्या बेटा, हिंदी में केंद्रक, या इंग्लिश में बोलते हैं सेंट्रोइड।
ठीक है, तीनों माध्यिकाएँ जब हम शीर्ष से सामने वाली भुजा पे डालेंगे तो एक बिंदु से होकर गुजरेंगी, और जब वो एक बिंदु से होकर गुजरेंगी तो जिस बिंदु पर वो मिलेंगी तीनों माध्यिकाएँ, वहाँ पे जो केंद्र बनता है, सेंटर बनता है, उसको बोलते हैं केंद्रक या फिर सेंट्रॉइड। और सेंट्रॉइड जो होता है ना, इसको शॉर्ट में हम शो करते हैं जी से, ये सेंट्रॉइड होता है। माध्यिका का मतलब समझ में आया, केंद्रक का मतलब समझ में आया। जब हम त्रिभुज में तीनों वर्टेक्स से सामने वाली भुजा को बिल्कुल बीच में जाके मिला दें तो इसको बोलते हैं माध्यिका। और माध्यिका जो होती है वो क्या करती है, जिस सेंटर पे मिलती है तीनों माध्यिकाएँ, वहाँ पे जो पॉइंट बनेगा उसको बोलते हैं केंद्रक या फिर सेंट्रॉइड, जिसको शॉर्ट में शो करते हैं जी से। एक और ध्यान रखिएगा बात, माध्यिका जो होती है ना, केंद्रक जो है, ये केंद्रक हमारा जी है, ये कोई भी माध्यिका को, जैसे ये माध्यिका मान लो एडी है, तो एडी को जैसे ये पॉइंट हम जी नाम देते हैं, तो ये एजी और ये जीडी, इनका रेशो बनता है टू रेशो वन। माध्यिका को हमेशा जो केंद्रक है ना वो दो अनुपात एक में बांट देता है। ऊपर का हिस्सा यहाँ से यहाँ तक दो होगा तो ये वाला हिस्सा एक होगा, ठीक है, इसको आगे हम अभी देखेंगे। ऊपर का हिस्सा यदि दो होगा तो नीचे वाला हिस्सा एक होता है, हाँ ठीक है। तो ये एजी और जीडी का जो रेशो बनेगा वो हमेशा टू रेशो वन बनेगा। समझ में आई इतनी बात? माध्यिका का मतलब क्लियर हुआ? माध्यिका कैसे बन, माध्यिका का मतलब सामने वाली भुजा को दो भागों में जो बांट देती है, सिर से होके जाती है, उसको बोलते हैं माध्यिका। और माध्यिका जिस बिंदु पर मिलती हैं, तीनों, तीनों माध्यिका, तीन माध्यिका होंगी, जिस बिंदु पर मिलेंगी वहाँ पे जो पॉइंट होता है उसको बोलते हैं सेंट्रॉइड या फिर हिंदी में बोलते हैं केंद्रक, ठीक है। अब ये सब कुछ होता है, मतलब ये जो प्रॉपर्टी है ना बाकी ट्रायंगलों में भी होती है। जैसे यदि हम बात करें राइट एंगल ट्रायंगल की, तो राइट एंगल ट्रायंगल में देखो क्या होगा बेटा, ध्यान सुनिएगा। राइट एंगल ट्रायंगल में यहाँ से हमने क्या किया, ये यदि हम बड़ी भुजा पे क्या खींचे, माध्यिका बनाया, तो ये दो भागों में बढ़ जाएगी। तो प्रॉपर्टी ये होती है कि यदि ये आपका एच था, क्या था ये, और ये माध्यिका है आपकी मान लो मीडियन, इसको शॉर्ट में हम एमडी से शो करते हैं, एमईडी से। तो समकोण त्रिभुज में जो माध्यिका होती है, है ना, ये सब कुछ प्रूफ किया जा सकता है, मगर समय की दिक्कत है। माध्यिका जो होती है ना किसमें बेटा, केवल समकोण त्रिभुज में। समकोण त्रिभुज में जो माध्यिका होती है वो हमेशा क्या करती है, उसकी वैल्यू क्या होती है, मीडियन की वैल्यू हमेशा कर्ण का आधा होती है। कर्ण मतलब हाइपोटेनस का आधा होती है। जो वैल्यू किसकी होगी, जो वैल्यू आपकी हाइपोटेनस की होगी उसका जस्ट आधा कर दो तो मीडियन की वैल्यू निकल जाएगी। और ये वही मीडियन है जो सबसे बड़ी भुजा पे डाली जाती है, क्योंकि सबसे बड़ी भुजा क्या होती है, कर्ण होती है राइट एंगल ट्रायंगल में। ठीक है, इतनी बात ये ध्यान रखना। समकोण त्रिभुज में जो सबसे बड़ी माध्यिका है जिसको हमने कर्ण पर डाला है वो उस कर्ण के जस्ट आधी होती है, जस्ट आधी होती है। ठीक है, चलो इस क्वेश्चन को देखो एक बार। किसी त्रिभुज की तीन भुजाएँ छह, आठ और दस सेंटीमीटर हैं। अब बताओ तीन भुजाएँ कौन कौन सी हैं, एक बार पढ़ लो आप जरा क्वेश्चन को, फिर मैं बता रहा हूँ आपको, और इसका आंसर बताने की कोशिश करो मुझे।
हम्म, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और आंसर बताइए। सेंट्रोइड कैसे बनता है? माध्यिकाएँ जिस बिंदु पर मिलती हैं, है ना, माध्यिकाएँ जिस बिंदु पर मिलती हैं त्रिभुज में, तीनों माध्यिकाएँ, उसी को सेंट्रोइड बोलते हैं। और राइट एंगल ट्रायंगल में जब माध्यिका निकालेंगे ना आप, सबसे बड़ी माध्यिका जो कर्ण पे आपने डाली है, वो अभी मैंने बताया किसका आधा होती है, कर्ण का ही आधा होती है, हाइपोटेनस का हाफ होती है। चलो देखो जरा, सबसे पहले ये बताओ कि त्रिभुज कौन सा ही नहीं दिया, तो त्रिभुज की तीनों भुजाएँ क्या है बेटा, छह, आठ और दस हैं। अब एक बात बताओ, छह, आठ और दस हैं, छह है, आठ है और दस है। छह, आठ, दस को देख के आपको तुरंत दिमाग में आना चाहिए तीन, चार, पांच, और तीन, चार, पांच क्या होता है बेटा, त्रिपलेट होता है। तो तीन, चार, पांच भुजाएँ यदि हैं, तीन, चार, पांच यदि त्रिपलेट है, तो त्रिपलेट कब लगता है, राइट एंगल ट्रायंगल में लगता है। और राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है कि जो सबसे बड़ी भुजा है वो आपकी ये पांच हो गई है ना, सॉरी पांच की जगह यहाँ दस लिखा है, तो ये आपकी दस है, ये वाली साइड आपकी दस है, बाकी साइड ये वाली क्या हो जाएगी, एक आपकी तीन छः हो जाएगी और एक साइड आपकी आठ हो जाएगी। इससे मतलब है नहीं हालाँकि, है ना, बाकी फिर भी ध्यान से देखो। अब बोला क्या है, सबसे बड़ी भुजा पर माध्यिका की लंबाई बताना है। सबसे बड़ी भुजा क्या है बेटा, दस है। और यदि यहां से आप इसको माध्यिका डालोगे, यहां से माध्यिका आपने डाली है, ये माध्यिका है जो क्या करेगी, दो भागों में बांट देगी। और ये वाली जो वैल्यू होती है माध्यिका की, ये माध्यिका की वैल्यू जो होती है ना, कर्ण का आधा होती है। तो माध्यिका की जो वैल्यू होगी, मीडियन की वैल्यू जो होगी, कर्ण का आधा होगी। कर्ण मतलब दस का आधा होगी। दस का आधा क्या होता है बेटा, पांच होता है। तो आंसर आएगा फाइव। फाइव हमें ऑप्शन नंबर सी में दिया है। बोलो क्लियर हुआ? एच वाई टू है ना, ये केवल मगर ध्यान रखना समकोण त्रिभुज में होता है, ठीक है। समकोण त्रिभुज यदि है तो वहां पे जो भी आपकी माध्यिका है वो कर्ण का आधा हो जाती है। ठीक, माध्यिका तीनों जिस बिंदु पर मिलती है उसमें पहला केंद्र हमने समझा है कौन सा होता है, सेंट्रोइड। सेंट्रोइड मतलब केंद्रक जो माध्यिकाओं से बनता है। ऐसे चार केंद्र होते हैं मेन, केंद्र तो पांच छह होते हैं मगर चार मेन है। एक सेंट्रोइड होता है, एक अंतः केंद्र होता है, एक परिकेंद्र होता है, है ना, और एक ऑर्थोसेंटर होता है, जिसके बारे में अभी मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखो, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलो अब देखो अंतः केंद्र आ गया, तो पहले अंतः केंद्र को थोड़ा सा समझते हैं। अभी हमने किसको समझा? अभी आपने समझा है किसको? सेंट्रोइड को, है ना। सेंट्रोइड मतलब जो माध्यिका से बनता है। अब सुनिएगा फिर से, अब ये हमारा क्या है? एक त्रिभुज है। सबसे पहले त्रिभुज में हमको ये पढ़ना पड़ेगा, जैसे ये एंगल होता है ना, कोई भी एंगल है, ये एंगल है मान लो हमारा क्या थीटा, क्या है ये एंगल हमारा थीटा है। तो जब इस एंगल को एक कोई ऐसी लाइन हम खींच दें जो दो भागों में बांट दे, जैसे ये यदि पूरा कितना था सपोज, ये पूरा यदि टू अल्फा था, पूरा जो एंगल आपका ये वाला था ये कितना था बेटा, टू अल्फा था। तो टू अल्फा दो भागों में बट जाएगा, तो ये भी अल्फा हो जाएगा और ये भी अल्फा हो जाएगा। तो जब कोण को हमने दो भागों में बांट दिया तो इसको बोलते हैं कोण अर्धक, क्या बोलते हैं, एंगल बाइसेक्टर। तो ये जो हमारे पास है ना, सपोज यदि ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो ये जो सी डी है, ये सी डी आपका क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, जो एंगल को दो बराबर भागों में बांट दे, इसको बोलते हैं एंगल बाइसेक्टर, कोण समद्विभाजक, है ना। ठीक है इतनी बात। चलो अब इस त्रिभुज की हम बात कर रहे हैं। सबसे पहले मैंने क्या समझाया, कोण समद्विभाजक को समझाया। अब मैं बोल रहा हूं कि हमने क्या किया, ये ए है, ये बी है, ये सी है, तीनों वर्टेक्स पे मान लो वहां पे एंगल ए बन रहा है, यहाँ एंगल बी बन रहा है, यहाँ पे एंगल सी बन रहा है। तो हमने क्या किया, इसका क्या खींचा, कोण समद्विभाजक खींचा, जो इसको क्या कर रहा है, दो बराबर भागों में बांट रहा है। ऐसा इसको हम क्रॉस से शो कर देते हैं। फिर इसका भी हमने एंगल बाइसेक्टर खींचा, ये भी दो बराबर भागों में बांट रहा है। और इसका भी हमने क्या खींच दिया बेटा, एंगल बाइसेक्टर खींचा, ये भी क्या कर रहा है, दो बराबर भाग में बांट रहा है। ऐसा जब हम साइन लगा देते हैं ना, ऐसा साइन, तो ये एंगल बाइसेक्टर को शो करेगा। एंगल बाइसेक्टर का मतलब जो कोण को दो बराबर भागों में बांटेगा। तो जिस बिंदु पर ये मिलते हैं तीनों एंगल बाइसेक्टर, जिस बिंदु पर तीनों कोण समद्विभाजक मिलेंगे उसी को हम बोलते हैं क्या, इन सेंटर, उसी को हम बोलते हैं अंतः केंद्र। क्या बोलते हैं बेटा, अंतः केंद्र या फिर इन सेंटर। ठीक है, तीनों ही कोण समद्विभाजक जिस बिंदु पर मिलेंगे इसको बोलते हैं इन सेंटर, और शॉर्ट में इसको हम शो करते हैं आई से। कैसे, शॉर्ट में हम इसको शो करते हैं आई से। ये हमारा इन सेंटर होगा। इन सेंटर कैसे बना, अंतः केंद्र बना। और इन सेंटर कैसे बनता है, कोण समद्विभाजक जिस बिंदु पर मिलते हैं वहीं पे जिस बिंदु पर मिलेंगे, है ना, उसी बिंदु को हम बोलते हैं क्या, अंतः केंद्र, है ना। अब एक और ध्यान रखना बात, अंतः केंद्र जो था ना इन सेंटर, इसको केंद्र मान के एक हम ऐसा वृत्त खींच सकते हैं, और जो वृत्त हम खींचेंगे वो कहाँ बनेगा, ट्रायंगल के अंदर बनेगा। इसको बोलते हैं इन सर्कल, अंतःवृत्त, अंतःवृत्त है ना, अंतःवृत्त। ठीक है इतनी बात। इन सेंटर में आया, कोण समद्विभाजक जब किसी बिंदु पर मिलते हैं, तीनों वर्टेक्स के कोण समद्विभाजक, तीनों एंगल को बांट दिया दो बराबर भागों में, उसी को बोलते हैं कोण समद्विभाजक। और तीनों एंगल बाइसेक्टर कोण समद्विभाजक जिस बिंदु पर मिलेंगे उसी को बोलते हैं इन सेंटर, अंतः केंद्र। ठीक है, चलो एक और बात समझिएगा, ध्यान सुनिएगा। अब जब आपने ये क्या किया, एक एंगल बाइसेक्टर ये खींचा, एक एंगल बाइसेक्टर आपने ऐसा खींच दिया, मान लो ऐसा, ये एंगल बाइसेक्टर है, ठीक है, और एक एंगल बाइसेक्टर आपने ऐसा खींच दिया, ये भी एंगल बाइसेक्टर है। ये आपका ए था, ये आपका बी था, ये आपका सी था। तो यदि आपको मान लो कभी भी दो एंगल बाइसेक्टर खींचे, मैंने क्यों खींचे आपको एक बात बता रहा हूं कि यदि आपको ये मान लो किसमें मिल रहा है, आई पर, काय पर, तो यदि आपको एंगल बी आई सी की वैल्यू निकालना है, एंगल बी आई सी, ये वाला एंगल की बात कर रहा हूं मैं, ये वाले एंगल की, तो ये जो एंगल बी आई सी होता है ना, ये एंगल जो बी आई सी होता है, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू है ना, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू हमेशा क्या होती है कि ये वाला जो एंगल है ना, ये वाला, ये वाला एंगल मान लो एंगल ए है, तो 90 तो लेना है, 90 में क्या जोड़ना है, एंगल ए का आधा, ये एंगल बी आई सी की वैल्यू निकल जाती है। एंगल बी आई सी बराबर होता है 90 plus angle A by two, उसको अंतः त्रिज्या बोलते हैं बेटा, है ना राज, अंतः त्रिज्या, जो सर्कल बनाना उसकी जो त्रिज्या होती है उसको बोलते हैं अंतः त्रिज्या, इन रेडियस, ठीक है। ऐसे यदि हम देखो फिर से देखना, एक लाइन और खींच देते हैं, मान लो एक एंगल बाइसेक्टर और बना देते हैं, कंफ्यूज मत हो जाना, एक एंगल बाइसेक्टर और खींच दिया हमने, ये वाला, तीनों एक ही से उससे गुजरेंगे, ये एंगल बाइसेक्टर खींचे। तो कभी भी आपको यदि ये वाला एंगल निकालना, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल है ना, इसका वाला, ये वाला, तो ये वाले एंगल की वैल्यू क्या होगी, देखो लिख देता हूं मैं, angle A I C, angle A I C की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, 90 प्लस ये वाला एंगल निकालना, तो इसके यहाँ पे जो पीछे कोण बन रहा है एंगल बी बाई टू। और यदि आपको ये वाला एंगल निकालना है, देखो बेटा ये वाला एंगल निकालना है, यदि आपको ये वाला एंगल निकालना है, ये वाला, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, क्या है angle A I B, A I B की वैल्यू क्या होगी, ये 90, और ये वाला एंगल निकाला, इसके पीछे कौन सा एंगल बना, 90 प्लस एंगल सी बाई टू, ठीक। ये क्यों होता है, सबके पीछे कारण है, मगर दिक्कत वही है समय की। देखो यहाँ पे आ जाओ जरा, ये समझ लिया आपने क्वेश्चन कंसेप्ट देख लो एक बार अच्छे से, कोई दिक्कत तो नहीं। ये वाला कंसेप्ट देख लिया आपने, ये वाला जो एंगल बनता है इसकी वैल्यू 90 लेना है और जो इसके पीछे एंगल बना ए उसका आधा जोड़ देना है। चलो देखो क्वेश्चन पे आओ, त्रिभुज एबीसी का अंतः केंद्र, अंतः केंद्र मतलब किसकी बात कर रहा है बेटा, अंतः केंद्र मतलब किसकी बात कर रहा है वो, अंतः केंद्र मतलब बात कर रहा है इन सेंटर की। और इन सेंटर कैसे बनता है, इन सेंटर बनता है जब हम क्या बनाते हैं, एंगल बाइसेक्टर खींचते हैं। तो त्रिभुज एबीसी का अंतः केंद्र क्या है, आई जो है, आई है ना, ये एबीसी हमारा है, एबीसी, ठीक है। और यहाँ पे हमें क्या बताना है, एंगल बीआईसी की वैल्यू निकालना है। ये आई है मान लो हमारा सेंटर, यहाँ से इसको मिलाया, यहाँ से इसको मिलाया, ये कैसे बनता है, एंगल बाइसेक्टर से बनता है, ये आई है, इसकी वैल्यू आपको निकालना है।
ठीक है, इसकी वैल्यू आपको पता करना है एंगल बी आई सी की। अब बोला क्या है, ए बी सी जो है, A B C, A B C, A B C कितना दिया बेटा, 60 डिग्री दिया, ये 60 है। ये वाला जो एंगल है आपको दिया है 60 डिग्री का पूरा, ठीक है। और क्या दिया, ए सी बी, ए सी बी मतलब ए सी बी। एक चीज ध्यान रखा करो, जैसे एंगल को हम शो करते हैं ना तो ये बीच वाला जो होता है ये, ये इसका नाम देता है वो, जैसे ए सी बी तो ये सी की वैल्यू दी है आपको, तो सी पे बनेगा वो, सी पे क्या बनेगा, 50 डिग्री का ये वाला एंगल, ये वाला एंगल 50 का है। अब आपको ये पता है कि त्रिभुज के तीनों एंगल का सम होता है 180 डिग्री, तो ये 60 है, ये 50 है, तो 60 और 50 110 हो गया, 60 और 50 110, तो ये एंगल कितने का होगा बेटा, बचा हुआ 70 डिग्री का होगा। और जब ये एंगल 70 डिग्री का होगा, आपको निकालना है एंगल बी आई सी की वैल्यू। बी आई सी के लिए क्या पता है आपने, 90 प्लस जो अपोजिट एंगल है इसका, जो पीछे वाला एंगल है वो क्या है, ए है, ए बाई टू हो जाएगा। अब ये तो 90 है, ए की वैल्यू कितनी थी, 70, 70 का आधा 35 है ना, 70 का सॉरी आधा 35 हो जाएगा, तो 90 प्लस 35 कितना हो जाएगा, 125 डिग्री। आंसर आएगा 125 डिग्री, ऑप्शन नंबर हमको बी में दिया है, ये आंसर आएगा इसका 125 डिग्री। चलो क्लियर है, बताओ जरा। प्रॉपर्टी का भरमार है GEOMETRY में, प्रॉपर्टी इतनी है, है ना, और सब आपको पता होनी चाहिए। प्रॉपर्टी पता है तो क्वेश्चन आपसे बनेगा, नहीं तो कोई मतलब नहीं है क्वेश्चन को देखने का, प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। इसलिए साथ साथ में थोड़ी प्रॉपर्टी मैं आपको बताते जा रहा हूँ, ठीक है। इसको आप एक तरीके से और सॉल्व कर सकते थे चाहे तो। देखो ये एंगल बाइसेक्टर था क्या, देखो एक और तरीका देख लो इसका। ये हमारा क्या था बेटा, एंगल बाइसेक्टर था। अब ये एंगल बाइसेक्टर था ना जो कोण को दो भागों में बांटेगा, तो इतना कोण कितना होगा बेटा, 30 होगा। यदि पूरा 60 था तो ये आधा 30 होगा ना, ये पूरा 50 है तो इतना क्या होगा, ये 25 होगा। अब त्रिभुज, ये भी तो त्रिभुज बना बी आई सी, और जब ये 30 है ये 25 है, तो 30 और 25 कितना हो गया, 55। 55 यदि ये है तो बाकी कितना बचेगा, 125 बचेगा। ऐसा भी निकाल सकते थे आप, ठीक है। बाकी अंतः केंद्र की बात की है ना, तो ये प्रॉपर्टी लगाओ आप, ठीक है। चलो आगे बढ़ें, बोलते जाओ, आगे बढ़ें नहीं बढ़ें, समझ में आ रही बातें। चलो अब थोड़ी सी हम बात करते हैं अभी वृत्त की। वृत्त का क्वेश्चन है ये, है ना। एक बार क्वेश्चन को पढ़ो जब तक आप, और कोई दिक्कत है तो बताओ, समझ में आ रही है चीजें कि नहीं आ रही हैं समझ में? मतलब जो चीज मैं बोलते जा रहा हूँ वो समझ में आ रहा है आपको, ये बस ध्यान रखो, है ना। देखो चैप्टर बहुत बड़ा है यदि हम देखें ना, है ना, बड़ा चैप्टर है, मगर जो चीज मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनो और उसको सॉल्व करो अभी।
ठीक, चलो अब देखो सर्कल की जब हम बात करते हैं, किसकी बात करते हैं बेटा? सर्कल की। थोड़ा सा हम समझते हैं सर्कल को, फिर क्वेश्चन पे आते हैं। सब ठीक है, ओके है, बताओ जल्दी, चल रही है, समझ में आ रही हैं चीजें? जब मैं कंसेप्ट बताता हूं आपको तो उसको समय ध्यान से देखा करो उस समय, है ना, क्योंकि कंसेप्ट यदि पता होगा तो ही क्वेश्चन आपको बनेगा। ठीक है, बोलो, पढ़े आगे, कहाँ गायब हो गए सब, बताइए, बढ़े आगे। चलो राजीव बस एक्टिव लग रहे हैं अभी तो, है ना। चलो देखो बढ़ते हैं आगे, बढ़ना तो पड़ेगा, है ना, समय आगे बढ़ रहा है, हमें भी आगे बढ़ना पड़ेगा। चलो आगे बात करते हैं हम थोड़ी सी सर्कल की। देखिए सर्कल की जब आप बात करेंगे, चलो एक चीज और सुन लो जरा ध्यान से। जैसे मैंने अभी दो केंद्र बताया ना, दो और बताई देता हूं आपको लगे हाथ। देखो ये हमारा एक त्रिभुज है, मैंने अभी कौन कौन से केंद्र बता दिया आपको, केंद्रक बता दिया, केंद्रक कैसे बनता है बताओ, माध्यिका से। फिर मैंने बताया अंतः केंद्र, अंतः केंद्र कैसे बनता है, अंतः केंद्र जो है वो बनता है एंगल बाइसेक्टर से। कैसे? अब ये त्रिभुज में हमने क्या किया, हमने क्या किया, जो सामने वाली भुजा है ना, इस पे लंब खींचा। क्या खींचा? और कैसा लंब? लंब समद्विभाजक, जो सामने वाली भुजा को क्या कर दे, सामने वाली भुजा को दो भागों में बांट दे। एक लंब हमने ऐसा खींचा, ठीक है, ऐसी हमने एक लंब इस पे खींचा जो सामने वाली भुजा को दो भागों में बांट दे। लंब मतलब होता है जो 90 डिग्री पे जाके मिले, ध्यान रखना, ये 90 डिग्री पे जाके मिलेगा, ये भी 90 डिग्री पे मिलेगा। पर कैसा लंब? लंब समद्विभाजक, मतलब सामने वाली भुजा को जो दो भागों में बांट देता है। और एक हमने यहाँ पे लंब खींचा, ये वाला लंब, ऐसा, ये लंब। तो ये जो तीन लंब आपने खींचे, ये क्या है बताओ? लंब समद्विभाजक है। क्या है ये? लंब समद्विभाजक। तो ये जो लंब समद्विभाजक जिस बिंदु पर मिलते हैं ना, इसको बोलते हैं क्या वो? सरकम सेंटर। क्या बोलते हैं? या फिर इसी को हम बोलते हैं परिकेंद्र।
जब हमने लंब समद्विभाजक खींचे, भुजाओं को जो दो बराबर भागों में बांटेगा तो इसको बोलते हैं परिकेंद्र, या फिर क्या बोलते हैं, सरकम सेंटर। और सरकम सेंटर में क्या होता है कि एक सर्कल ऐसा बनाया जा सकता है जो वर्टेक्स से होकर गुजरता है, इसलिए इसको बोलते हैं सरकम सेंटर, है ना, परिकेंद्र, है ना। जो किससे बनता है बेटा, लंब समद्विभाजक से बनता है। भुजा लंब समद्विभाजक, भुजाओं को जो दो बराबर भागों में बांट देता है ना, ऐसे लंब आपने खींचे, लंब 90 डिग्री पे भी मिलेगा और लंब समद्विभाजक भी है, मतलब भुजाओं को दो भागों में बांटेगा। और जिस बिंदु पर ये तीनों लंब समद्विभाजक मिलेंगे वहीं पे बनेगा परिकेंद्र। क्या बनेगा? परिकेंद्र। ठीक है, चलो एक बात और समझो जरा आप ध्यान से अच्छे से। अब हमने क्या किया, कंफ्यूज मत होना, देखो बहुत कंफ्यूजन होता है इसमें ना, मगर अच्छे से सुनोगे समझोगे तो सब चीजें समझ में आएंगी। ये फिर से एक त्रिभुज मैंने बनाया। चलो अब ध्यान से देखो, पहले मैंने क्या बताया, एक होता है केंद्रक, सुनना ध्यान से एक बार रिवाइज करा लो। केंद्रक कैसे बनता है बेटा, मीडियन से बनता है। फिर मैंने क्या बताया, अंतः केंद्र। अंतः केंद्र कैसे बनता है जल्दी बोलो, आप बोलेंगे कैसे बनता है, एंगल बाइसेक्टर से बनता है। फिर मैंने अभी क्या बता दिया आपको, परिकेंद्र बता दिया। क्या बता दिया, परिकेंद्र कैसे बनता है, तो आप बोलेंगे एंगल, सॉरी परिकेंद्र जो बनता है ना वो कैसे बनता है, लंब समद्विभाजक, मगर भुजा लंब समद्विभाजक, हिंदी में लिख देते हैं भुजा लंब, मतलब भुजाओं को लंब पे लंब भी डाले भुजाओं पर और समद्विभाजक भी करे, भुजा लंब समद्विभाजक, लंब मतलब होता है 90 डिग्री, इससे बनता है। अब हम बात कर रहे हैं एक और हमारा केंद्र होता है, क्या इसको बोलते हैं लंब केंद्र। लंब केंद्र इसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑर्थो सेंटर, है ना, लंब केंद्र होता है ऑर्थो सेंटर, जो कैसे बनता है सुनना। अभी देखो हमने केवल लंब डाला, कहां से डाला कोई फिक्स नहीं है, बस लंब डाल दिया। मगर जब हम शीर्ष लंब डालते हैं, क्या डालते हैं बेटा, शीर्ष से लंब डालते हैं, शीर्ष से जो जाके मिलता है 90 डिग्री पर, ये दो भुजाओं में बांटे ना बांटे कोई फिक्स जरूरी नहीं है, शीर्ष से जाके मिलेगा मगर 90 पे मिलेगा, है ना। ऐसे यहां से शीर्ष से गया 90 पे जाके मिला, यहां से शीर्ष पे गया और 90 पे जाके मिला, इसको बोलते हैं शीर्ष लंब। नाम से क्लियर हो रहा है, जो शीर्षों से जा-, डाला जाएगा, लंब डाला जाएगा कहां से, शीर्ष से, शीर्ष मतलब यहां से ऊपर से। और यहां पे लंब डाला था मगर लंब कैसा था, समद्विभाजक था, और जो कहीं से भी डल सकता है, मगर यहां जो लंब समद्विभाजक है वो कहां से डलेगा, शीर्ष से, तो इसको बोलते हैं शीर्ष लंब। और यही शीर्ष लंब जो होता है ना, यही हमारा होता है ऑर्थो सेंटर, यही हमारा क्या होता है ऑर्थो सेंटर, जिसको हम शो करते हैं कैसे, एच से। केंद्रक को कैसे शो करते थे बेटा, जी से, है ना। अंतः केंद्र को आई से, परिकेंद्र को हम शो करते हैं कैसे, परिकेंद्र को सी से भी शो करते हैं, सी से शो कर लो, चलो सी से। और लंब केंद्र को शो करते हैं कैसे, एच से, इसको बोलते हैं ऑर्थो सेंटर। ऑर्थो सेंटर कैसे बनता है, शीर्ष लंब से बनता है। शीर्ष से जो सामने वाली भुजा पे लंब डालते हैं उससे बनता है क्या, लंब केंद्र, है ना।
हाँ, भुजाओं के लंब अर्धक, भुजाओं के लंब अर्धक जो है ना, बिल्कुल लंब अर्धक से बनता है क्या, परिकेंद्र। मगर शीर्ष लंब जो होता है वो भुजाओं को दो भागों में बांटे ना बांटे इसमें कोई जरूरी नहीं होता, मगर जरूरी क्या होता है कि लंब होना चाहिए और वर्टेक्स से होके जाना चाहिए। छोटी सी एक बात और सुनना, ये हमारा क्या है, मान लो समद्विबाहु त्रिभुज, सॉरी समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजाएँ क्या होती हैं आपको पता है, बराबर होती हैं। तो समबाहु त्रिभुज में क्या होता है बेटा, ध्यान सुनना, ये त्रिभुज क्या है, ए बी सी, और यहाँ पे एक सेंटर होगा। समबाहु त्रिभुज में समान जिसकी तीनों भुजाएँ हैं, ये जो सेंटर है ना, ये जो पॉइंट है, यही आपका आई होगा, यही आपका जी होगा, यही आपका सी होगा और यही आपका एच होगा। समबाहु त्रिभुज में चारों केंद्र एक ही बिंदु पर होते हैं। समबाहु त्रिभुज में, है ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल में चारों जो केंद्र होते हैं ना, वो एक ही बिंदु पर होते हैं। ऐसा केवल किसमें होता है, समबाहु त्रिभुज में, जिसकी तीनों भुजाएँ बराबर होती हैं। मतलब समबाहु त्रिभुज में, ये समबाहु त्रिभुज में ये आपने जो खींचा, यही आपका क्या है, यही आपका मीडियन है, यही आपका क्या है, एल्टीट्यूड है, यही आपका क्या है, लंब समद्विभाजक है, और यही आपका शीर्ष लंब है। चारों केंद्र एक ही बिंदु पर होते हैं। और यदि हम बात करें समद्विबाहु त्रिभुज में, समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजाएँ बराबर होती हैं, है ना। थोड़ा सा इसके बारे में बता भी देता हूँ मैं। दो भुजाएँ यदि बराबर होंगी तो इसके सामने के एंगल, जैसे ये इसके सामने ये है और इसके सामने ये है, जब दो भुजाएँ बराबर हैं तो दो एंगल भी बराबर होंगे। यदि ये एंगल मान लो एक्स डिग्री का है तो इसको भी एक्स होना ही पड़ेगा, फिक्स है। समान भुजाओं के सामने के एंगल समान होते हैं, समान एंगल के सामने की भुजाएँ समान होती हैं। और ये किसमें होता है, समद्विबाहु त्रिभुज में। समद्विबाहु, और ये क्या था, समबाहु। समबाहु में जो आपका जी है वही आपका आई है, वही आपका सी है, वही आपका एच है, है ना। मगर क्या होता है समद्विबाहु त्रिभुज में, ये आपने क्या खींचा, तो आपकी जो ये है ना चारों सेंटर, वो एक ही लाइन पर होंगे, एक ही स्थान पे नहीं होंगे, एक ही लाइन पे होंगे। कहीं जी होगा, कहीं आई होगा, कहीं आपका एच होगा और कहीं आपका सी होगा। एक ही सीधी रेखा में होते हैं ना, सीधी रेखा में होंगे, मगर अलग अलग जगह होंगे समद्विबाहु में, समद्विबाहु में। और समबाहु में एक जगह भी होंगे, एक ही लाइन पे भी होंगे और एक स्थान पे भी होंगे। ये एक लाइन पे तो होंगे सीधी रेखा में, मगर ऊपर नीचे होंगे, ठीक है, ध्यान रखना। <clears throat> चलो ये बात ध्यान रखना, अभी इसके क्वेश्चन कुछ और आएँगे, अभी हम सर्कल को समझ रहे हैं। केंद्र से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, है ना। और केंद्र के समझ में आया चारों आपको? स्केलन ट्रायंगल में बेटा अलग अलग चीजें होती हैं, सब कुछ अलग अलग होता है। स्केलन में तीनों साइड अलग अलग होती है ना, तो चारों पॉइंट कहीं सीधी रेखा में भी नहीं होते, है ना, और कहीं भी हो सकते हैं। मगर बस इसमें ध्यान रखना, इसमें चारों सेंटर एक ही बिंदु पर होंगे और एक ही लाइन में भी होंगे। ये एक लाइन पे तो होंगे मगर ऊपर नीचे होंगे, एक लाइन में होंगे, सीधी रेखा में होंगे, है ना। चलो इसको देखो जरा एक बार, चलो एक मिनट एक मिनट ना, मैं क्या बता रहा था, सर्कल बता रहा था आपको। अब सर्कल को थोड़ा सा समझते हैं। ये हमारा सर्कल है जिसको हिंदी में बोलते हैं वृत्त।
वृत्त में क्या होता है आपको पता है, एक होता है सेंटर, एक सेंटर होता है, ये सेंटर है, केंद्र है। थोड़ा सा और पीछे बनाते हैं अच्छे से। ये हमारा क्या है बेटा, सेंटर है। सेंटर ये होता है, अब सेंटर से जो लाइन यहाँ से यहाँ तक जाती है इसको बोलते हैं रेडियस। सेंटर से यहाँ तक जो लाइन जाती है इसको बोलते हैं क्या, रेडियस, है ना। केंद्र से आउटर लाइन को मिलाने वाली रेखा रेडियस कहलाती है। तो ये आर है, इसको स्मॉल are से शो करते हैं। तो ये भी क्या होगा, ये भी आर होगा। और यदि इसको हम नाम दे दें, मान लो ओ ए और इसको नाम दे दें ओ बी, तो ये जो ओ ए और ओ बी है, ओ ए बराबर ओ बी, ये दोनों ही किसके बराबर है, रेडियस के, है ना। और ओ ए प्लस ओ बी का सम क्या है, ए बी है। तो ये ए बी हमारा होता है व्यास, डायमीटर, क्या होता है, ठीक है। अब एक और बात ध्यान रखना कि सर्कल में जब हम क्या करते हैं, कोई एक सीधी रेखा खींच दी मैंने, कोई भी सीधी रेखा खींच दी, कहीं भी सीधी रेखा खींच दी, कैसी भी, मगर वो दोनों कॉर्नर को टच करे, दोनों सरकमफ्रेंस को क्या करे, टच करे, तो इसको बोलते हैं जीवा। क्या बोलते हैं, जीवा, या फिर हिंदी में बोलते हैं इसको कॉर्ड, जीवा और इंग्लिश में बोलते हैं कॉर्ड, है ना। सर्कल में ऐसी कोई लाइन जो सीधी रेखा में हो और दोनों कॉर्नर को टच करती है, इसको बोलते हैं बेटा क्या, जीवा बोलते हैं। तो जीवा समझ में आ गया आपको, ये भी जीवा हो सकती है, ये भी जीवा हो सकती है। तो ये भी तो जीवा है, और ये जीवा सर्कल की सबसे बड़ी जीवा होती है जो कैसे गुजरती है, केंद्र से, और दोनों कॉर्नर को टच करती है। तो ए बी जो हमारा व्यास है वही इस वृत्त की जीवा भी कहलाएगी, ठीक है। तो ए बी क्या है, जीवा है। अब ये जो होता है ना, ये सुनना, एक बात ध्यान सुनना, कोई भी जीवा जब आप खींचते हैं, ये जीवा आपने खींची और ये आपका सेंटर था, तो सेंटर से जब जीवा को आप मिला देते हैं, सेंटर से जीवा की जो दूरी होती है ना, ये हमेशा मिलाने पर लंब बनाएगी। क्या बनाएगी, मतलब समकोण बनाती है, ये फिक्स है। सेंटर से जब आप जीवा को मिलाते हैं, कोई भी जीवा को मिला दो आप, यहाँ से यहीं मिलाओगे तो वो भी नब्बे पे मिलेगा, मगर वहीं होगा। यहाँ से आप यहाँ मिला दो, यहाँ से आप यहाँ मिला दो, तो सेंटर से जब हम ये सेंटर से जीवा को जब हम मिला देते हैं तो वो हमेशा परपेंडिकुलर पे जाके मिलेगी, नब्बे डिग्री पे जाके मिलेगी। और दूसरी बात यह है कि वो दो बराबर भागों में भी बांटेगी, है ना, दो बराबर भागों में बांटेगी। क्या बोला मैंने, दो बार सुनना, केंद्र से जीवा को जब आप मिलाते हैं तो हमेशा वो नब्बे डिग्री पे जाके मिलेगी और सामने वाली जीवा को दो बराबर भागों में बांट देगी, ठीक है इतनी बात। क्योंकि ये पता है क्या बन जाता है, एक सम, वो बन जाता है, समद्विबाहु त्रिभुज बनता है, है ना, वो बात की बात है, बाकी आप ये ध्यान रखना। अगली बात सुनो जरा ध्यान से, ये हमारी क्या है बताओ, सर्कल है। सर्कल को एक लाइन ऐसी गुजर रही है जो बस सर्कल को टच कर रही है, है ना, थोड़ा सा गलत बन गया, यहाँ देखो आप, एक लाइन ऐसी आपने गुजारी जो सर्कल को टच करते हुए बस आगे जा रही है, तो सर्कल को बस टच करती है ना, तो इसको बोलते हैं स्पर्श रेखा, है ना, स्पर्श रेखा, इसको टेंजेंट लाइन बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, टेंजेंट लाइन। स्पर्श रेखा मतलब जो सर्कल को स्पर्श करती हुई जाए, मगर एक ऐसी लाइन जो सर्कल को क्या कर रही है, सर्कल को छेदते हुए जाती है, इसको बोलते हैं छेदक रेखा, या फिर बोलते हैं क्या, इंटरसेक्ट लाइन, है ना, छेदक रेखा, इसको बोलते हैं हिंदी में छेदक रेखा।
ठीक है, ये टेंजेंट है स्पर्श रेखा और इसको बोलते हैं छेदक रेखा, जो छेदती हुई जाती है इसको बोलते हैं छेदक रेखा। चलो इतनी बात आपको समझ में आ गई है, छोटी छोटी सी बात मैंने आपको बताई है। बाकी सर्कल के बारे में मैंने क्या बताया था, एरिया होता है, ये वो सब चीजें होती हैं, वो हमने मेंसुरेशन में पढ़ा। मेंसुरेशन और GEOMETRY में यही फर्क है कि आपको वहां पे पैरामीटर है ना, रेक्ट, एरिया, ये सब चीजें निकालनी होती हैं और यहाँ पे प्रॉपर्टी पे डिस्कस किया जाता है। चलो इस क्वेश्चन पे आते हैं, देखो आप सुनिएगा ध्यान से, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो एक बार आप लोग अच्छे से, हम्म, पढ़िए और आंसर बताइए। कई बच्चों को ये चैप्टर बोर लग रहा होगा। बोर क्यों लग रहा होगा? क्योंकि पता ही नहीं ये चीजें। कोई भी चीज बोर कब लगती है, देखो देखो तो ना, बोर तब लगती है जब चीजें पता नहीं होती हैं। तो नहीं पता है ना, देखो यही चीजें होती हैं। जैसे मान लो क्या होता है कि बच्चा जब तैयारी करता है ना तो पहले वो आसान आसान चीजें कर लेता है, जैसे परसेंट कर लेता है, ये चैप्टर कर लिया, वो चैप्टर कर लिया, आसान आसान चीजें कर ली। मगर जो टफ चीजें होती हैं उसको हम कहीं ना कहीं दूरी बना लेते हैं शुरुआत से, और दूरी एक इतनी बढ़ जाती है कि उनको हम कभी कर ही नहीं पाते, और यही चीजें फिर हमको सिलेक्शन से पीछे ले जाती हैं। आजकल कंपटीशन इतना बढ़ गया है कि बनना मेन नहीं होता है, समय पे चीजें बनना जरूरी होता है। और सबसे मेन चीज़ है बनी नहीं रही है अभी तो हमसे, फिर समय पे कैसे बनेगी? तो स-, जो चीज़ नहीं बनती है, जो टफ है, जिनको हम शुरू से छोड़ते आए हैं, कई दिनों से हम छोड़ते आए हैं कि यार GEOMETRY नहीं बनता, तो अभी भी हम उनको यदि छोड़ देंगे तो जो बच्चे बाकी में तैयारी कर रहे हैं, जिनको चीज़ें बनती है ना, वो कहीं ना कहीं हमसे आगे निकल जाएंगे। यदि आज का समय ये है कि आप एक भी चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते, हर चीज़ में आपका पक्ष बहुत मजबूत होना चाहिए। एडवांस मैथ्स हो, GEOMETRY हो, अलजेब्रा हो, मेंसुरेशन हो, हर चीज़ आपको बनना चाहिए, तब आप कहीं ना कहीं सिलेक्शन के लिए डिजर्व करोगे। बहुत भीड़ है, बहुत बड़ी भीड़ है, है ना, लोग लगे हैं, ठीक है, और आप सोचोगे यार ये छोड़ देंगे सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। आप छोड़ दोगे, दूसरा बच्चा जो कर रहा है वो आगे बढ़ जाएगा, सिलेक्शन ले लेगा, है ना। तो हर चीज हमें आज के समय में आनी जरूरी है। कोई भी चीज ऐसी नहीं होनी चाहिए जिसमें हम वीक हों, जिसमें हम कमजोर हों और जिसको हम छोड़ के एग्जाम देने चले जाएं और सोचें कि यार एग्जाम हम निकाल लेंगे। आप खुद सोचो, आप बिना तैयारी के यदि जा रहे हो, है ना, एक तरीके से ये जो चैप्टर है आपके युद्ध के अस्त्र शस्त्र हैं। युद्ध तभी जीता जा सकता है जब आपके पास सारे अस्त्र हों, सारे अस्त्र आपको चलाने की कला आती हो।
तो चीजें कोई यदि टफ है तो तब तक टफ है जब तक उसके हम मेहनत नहीं कर रहे हैं। आप मेहनत करोगे, समय दोगे, है ना, है टफ मान रहा हूं मैं, थोड़ा सा एडवांस में दिक्कत देता है। क्यों दिक्कत देता है? क्योंकि टच में नहीं है। तो आप उसको दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार पढ़ो, कैसे नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा, है ना। जो चीज हमको आज अच्छी है वो कैसे बनी है? प्रैक्टिस ही बनी है। तो जब इसमें प्रैक्टिस आप करोगे तो ये चीजें भी आपको बनेंगी, ठीक है। चलो क्वेश्चन पे आओ, जरा ध्यान से देखो। दो सकेंद्रीय वृत्तों में पांच सेंटीमीटर, सकेंद्रीय का मतलब मैंने बताया था आपको क्या होता है। सकेंद्रीय का मतलब होता है जिनका सेंटर सेम होता है, जिनका सेंटर सेम होता है। देखो मैं डायग्राम बनाता हूं यहां पे, सुनिएगा। दो सकेंद्रीय वृत्तों में पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त की जीवा तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त पर स्पर्श रेखा है। सुनिएगा ध्यान से देखो, एक हमारा ये सर्कल हो गया बड़ा सा और एक सर्कल हमारा ये छोटा हो गया, ठीक है। ये बोला है उसने। अब बोला क्या है, एक की त्रिज्या क्या है बेटा पांच सेंटीमीटर बड़े वाले की, छोटे की तीन सेंटीमीटर है। तो बड़े वाले की त्रिज्या हम ले लेते हैं पांच सेंटीमीटर है और छोटे वाले की तीन सेंटीमीटर है। त्रिज्या वाले वृत्त पर स्पर्श रेखा है, बड़े वाले वृत्त की जीवा, देखो त्रिज्या ये सेंटी पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले बड़े वाले वृत्त की क्या जीवा, बड़े वाले वृत्त की जीवा, छोटे वाले वृत्त की क्या है स्पर्श रेखा है। मतलब एक ऐसी लाइन मुझे खींचना है जो छोटे वाले वृत्त को स्पर्श करे, क्या करे, और बड़े वाले वृत्त की वो क्या हो, जीवा हो। तो देखो ऐसे ही होगा क्या, ये जो है बड़े वाले वृत्त की क्या है जीवा है, जीवा मतलब दोनों कॉर्नर को टच करे, है ना, और स्पर्श रेखा मतलब सर्कल को टच करे। तो देखो ये सर्कल को टच कर रही है, तो ये जो लाइन मैंने ब्लैक वाली खींची है ये छोटे वाले वृत्त की क्या बन गई स्पर्श रेखा, और बड़े वाले वृत्त की बन गई जीवा। ऐसे ही बोला है क्वेश्चन में, हाँ ऐसे ही बोला है। अब बड़े वाले की रेडियस क्या दी है आपको, उसकी रेडियस आपको दी है पांच सेंटीमीटर और छोटे वाले की दी है आपको तीन सेंटीमीटर। देखिएगा ध्यान से, ये सेंटर है दोनों का, सेंटर एक ही है बता दिया था, सकेंद्रीय मतलब एक सेंटर। तो इसकी जो जीवा है ना ये तीन सेंटीमीटर है, ये तीन सेंटीमीटर, और ये बड़े वाले वृत्त की जो जीवा है ना ये है कितनी सेंटीमीटर बेटा, पांच सेंटीमीटर है। जीवा सॉरी त्रिज्या, त्रिज्या मतलब जो सेंटर से जाए और सर्कल के आउटर लाइन को टच कर दे। तो ये यहां से यहां तक इसकी रेडियस है तीन और यहां से यहां तक बाहर वाले सर्कल की रेडियस पांच है। अब मैंने आपको एक प्रॉपर्टी क्या बताई थी, प्रॉपर्टी मैंने ये बताई थी कि जब भी हम सेंटर से सामने वाली जीवा पर या फिर सामने वाली जीवा ही मान लें, जीवा पर क्या करते हैं मिलाते हैं, तो ये हमेशा जाके मिलती है नब्बे डिग्री पर, मिलती है नब्बे डिग्री पर, और इसको दो बराबर भागों में बांटती है। कितने भागों में? अब आप खुद बताओ मुझे, ये देखो, इसको देखो आप जरा, ये ट्रायंगल बन रहा है एक आपका यहाँ पे, ये तीन है, ये नब्बे डिग्री है और ये आपका पांच है। तो जैसे ही आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिखा तो उसमें तुरंत याद आना चाहिए तीन चार पांच। यदि ये पांच है, ये तीन है, तो इसको डेफिनेटली आपको चार होना पड़ेगा। मतलब इसकी वैल्यू क्या आ गई बेटा, चार आ गई। इसकी जो वैल्यू आ गई आपके पास चार आ गई। ये चार है, दोनों बराबर है, तो ये भी चार होगा, ये भी चार होगा। अब ये चार है, ये चार है, आपसे क्या पूछा है, जीवा की लंबाई। ये जीवा आपकी पूरी कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा आठ सेंटीमीटर। ठीक है, चलो बताओ आंसर मतलब सॉल्यूशन में आया क्या?
कोई डाउट हो पूछो, एक बार अच्छे से देखो और बताओ क्या दिक्कत है, समझ में आया या नहीं आया। समझ में आया तो ओके करो, आगे बढ़ते हैं, नहीं आया तो बताओ क्या दिक्कत है, एक बार फिर बता रहा हूं। बोलिए, ओके है सब? साढ़े बारह बता रहे हैं राज, है ना? अच्छा, क्वेश्चन मार्क भी लगा है, मतलब डाउट है। क्लियर हुआ? आठ कैसे आया? बाकी बच्चे गायब हैं, कहाँ हैं? चलो आगे बढ़ते हैं। सचिन बोल रहे हैं क्लियर है, ठीक है। चलो तो ये क्लियर हुआ आपको, कंसेप्ट वही लगा जो मैंने अभी समझाया था आपको। और ये बहुत ध्यान रखो, बहुत ज्यादा यूज होता है ये तीन चार पांच ट्रिपलेट। जब भी समकोण दिख रहा है नब्बे डिग्री तो तीन चार पांच बहुत यूज होता है। तीन चार पांच, पांच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, है ना, ये सब मैंने बताया था। एक बार और बोल रहे हैं राज, देखो सुनो, पहले मैंने क्या बोला, क्वेश्चन ये था, दो सकेंद्रीय वृत्त हैं, सकेंद्रीय मतलब जिनका केंद्र सेम है, एक हमने ये बनाया, एक हमने ये बनाया। छोटे वाले की त्रिज्या तीन दी है, बड़े वाले की पांच दी है। केंद्र से आउटर लाइन को मिला देते हैं ना अपन, तो वही त्रिज्या होती है। ये पांच, ये तीन है। फिर क्या बोला, एक स्पर्श रेखा है, स्पर्श रेखा किसकी, छोटे वृत्त की, जो बड़े वृत्त की जीवा होनी चाहिए। तो ऐसी कुछ हमें लाइन खींचना है जो बड़े वृत्त के लिए क्या हो, जीवा हो। ये देखो आप, ये बड़े वृत्त की क्या थी, ये बड़े वृत्त की जीवा थी, और ये क्या थी, छोटे वृत्त की स्पर्श रेखा थी। स्पर्श रेखा मतलब जो स्पर्श करे। फिर अगली कंसेप्ट क्या लगा, सेंटर से जब भी हम जीवा पर मिलाते हैं तो वो हमेशा परपेंडिकुलर डलता है, नब्बे डिग्री पे जाके मिलता है और दो भागों में बांट देता है। तो जब ये नब्बे डिग्री पे जाके मिला तो ये तो नब्बे है, ये तीन था, ये पांच था, तो इसको चार होना पड़ेगा। अब जब ये चार है तो ये भी चार होना पड़ेगा, और चार प्लस चार कितना होगा, आठ होगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो एट आएगा। ठीक है, है ना, आ गया असल में। चलो देखो, देख लेते हैं, ये देखो आठ नीचे दिख रहा है आपको, है ना, ऑप्शन नंबर सी में। चलो क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाओ जरा। चलो अब हम एक चीज और पढ़ेंगे, है ना, ध्यान सुनना, एक चीज और हम पढ़ेंगे। क्या है वो चीज, ध्यान से देखिएगा अच्छे से। त्रिभुज आपने अभी पढ़ा था, देखो ये त्रिभुज है, एक होता है समरूपता, है ना, एक होता है समरूपता और एक होता है सर्वांग सर्व, सर्वांग समता। एक समरूपता होता है और एक सर्वांग समता होता है। तो पहले मैं बता दूं किसके बारे में, सर्वांग समता के बारे में, है ना। सर्वांग समता कम यूज होती है, समरूपता ज्यादा आती है। एक होता है क्या, कॉन्ग्रुएंसी, है ना, कॉन्ग्रुएंस। सर्वांग समता को क्या बोलते हैं, कॉन्ग्रुएंसी, है ना। ऐसे कोई दो त्रिभुज ऐसे कोई दो त्रिभुज, ये काय में लगता है? त्रिभुज में लगता है, सर्कल में नहीं लगता, त्रिभुज में लगता है। ऐसे कोई दो त्रिभुज जो बिल्कुल एक जैसे हो, बिल्कुल एक जैसे, जैसे ये यदि मान लो एबीसी है और ये आपका क्या है, डीईएफ है। ऐसे कोई दो त्रिभुज जो बिल्कुल हूबहू एक जैसे हों, सेम हो, उसको हम बोलते हैं क्या कि ये दो त्रिभुज एक दूसरे के क्या है, सर्वांग सम है। क्या है? सर्वांग सम मतलब सब कुछ बराबर, जो ए बी है वही ये होगा, जो ये है वही ये होगा, और जो ये है आपकी ये साइड ये होगी। जब तीनों भुजाएँ बराबर हैं तो तीनों एंगल भी बराबर होंगे, है ना। ये एंगल इसके बराबर, ये एंगल इसके बराबर, ठीक है, और ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर होगा। ऐसा कोई त्रिभुज जिसमें तीनों चीजें क्या है, बिल्कुल सेम है, तीनों भुजाएँ बराबर हैं, तीनों एंगल भी बराबर हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, सर्वांग सम त्रिभुज। तो ये जो हमारा त्रिभुज एबीसी है ना, ऐसा लिखते हैं इसको त्रिभुज एबीसी, और ये त्रिभुज क्या था, डीईएफ, ये दोनों क्या हो जाएँगे, सर्वांग सम हो जाएँगे, तो उसको इस तरीके से हम लिखते हैं। ये सर्वांग समता का साइन होता है। कोई दो त्रिभुज ऐसे जो हूबहू एक जैसे हों, बिल्कुल दिखने में, शकल सूरत में सब कुछ एक हो, हेल्थ हाइट सब सेम हो, है ना, तो उसी को हम बोलते हैं क्या, सर्वांग सम त्रिभुज। ठीक, इतनी बात। यहाँ पे आपकी लंबाई जितनी है वो सेम होनी चाहिए, एंगल भी सेम होंगे, मगर एक हमारा होता है क्या, ये हमारे काम की चीज है, एक बोलते हैं समरूपता। समरूपता को हम बोलते हैं सिमिलरिटी, है ना, सिमिलरिटी, सिमिलर है, ठीक है। समरूपता क्या होती है वो समझो अब जरा। ऐसे कोई दो त्रिभुज जो दिखने में एक जैसे हैं, कैसे हैं, दिखने में एक जैसे हैं, मगर आकार में एक जैसे नहीं है, इसको हम बोलते हैं क्या, समरूप त्रिभुज। ऐसे कोई दो त्रिभुज, जैसे ये फिर से वो एबीसी है और ये क्या है हमारा डीईएफ है। ऐसे कोई दो त्रिभुज जो दिखने में एक जैसे हैं मगर आकृति में, रंग रूप में, रंग रूप में तो एक जैसे हैं मगर आकृति में, आकार में बड़े छोटे हैं, है ना, उसको बोलते हैं क्या, समरूप त्रिभुज। यहां बात ये होती है, जैसे ये ए बी है, है ना, देखिएगा जरा, ए बी है, एक क्या है हमारे पास ए बी है, दूसरा हमारे पास यहाँ पे क्या है बी सी है, और एक हमारे पास क्या है बी सी के बाद ए सी है। तो यहाँ पे रेशो बराबर होता है बेटा। जैसे रेशो कैसे बराबर होगा, ये पता कैसे चलेगा कि कोई दो त्रिभुज समरूप है, इसको भी देख लो जरा। यदि कोई दो त्रिभुज में, यदि कोई दो त्रिभुज ऐसे हैं जिनमें दो एंगल बराबर हैं, दो एंगल क्या है, जैसे ये एंगल बराबर है और ये एंगल बराबर है, मुझे पता चल गया कि एंगल बी एंगल ई के बराबर है और एंगल ए जो है वो एंगल डी के बराबर है। तो जब भी कोई दो त्रिभुज में दो एंगल बराबर हैं, उनके बीच की कोई एक साइड बराबर है ना, तो ऐसे हम त्रिभुज को क्या बोल देते हैं कि वो त्रिभुज एक दूसरे के समरूप हैं। और समरूप त्रिभुज में भुजाओं का अनुपात हमेशा बराबर होता है। समरूप त्रिभुज में भुजाओं का जो अनुपात है ना वो हमेशा बराबर होता है। कैसे बराबर होता है, जैसे यदि ये दस है, ये आपका पंद्रह है और ये आपका बीस है, ये आपका दस है, ये पंद्रह है, ये बीस है ना, तो इनका रेशो क्या बनेगा, तो आप बोलेंगे two ratio three ratio four बनेगा। तो इनका रेशो यदि टू रेशो थ्री फोर है ना, तो इनका रेशो भी क्या बनेगा, two ratio three ratio. Side की वैल्यू कुछ भी आ सकती है मगर रेशो बराबर होगा। रेशो क्या होगा बेटा, बराबर होगा। इसको हम बोलते हैं क्या, समरूप त्रिभुज। और समरूप त्रिभुज को कैसे शो करते हैं, ट्रायंगल ए बी सी, ये समरूप का साइन केवल ये होता है ट्रायंगल डी ई एफ के।
ऐसे कोई दो त्रिभुज जो दिखने में एक जैसे हो सकते हैं मगर आकार में, आकृति में बड़े छोटे हो सकते हैं, उनको बोलते हैं समरूप त्रिभुज। और इसकी पहचान क्या है कि यदि कोई दो त्रिभुज की क्या बराबर है, एंगल बराबर है, उनके बीच की भुजा बराबर है, एंगल एंगल भुजा होती है, है ना, भुजा भुजा एंगल होता है, ठीक है, तो हम उसको समरूप त्रिभुज बोल सकते हैं। चलो इस क्वेश्चन पे आते हैं हम, जरा ध्यान से देखना। समरूप त्रिभुज में जो रेशो ए बी का होगा, ध्यान सुनना, जो रेशो ए बी का होगा वो किसके बराबर होगा, ए बी का रेशो किसके बराबर होगा, देखो डी के बराबर होगा। फिर बी सी का रेशो किसके बराबर होगा, जो बी सी का मान है ना रेशो में वही मान किसका होगा, ई एफ का होगा। और जो मान किसका है, ए सी का है, वही मान किसका होगा, डी एफ का होगा। रेशो बराबर होता है, साइड वैल्यू बराबर नहीं होती, ध्यान रखना बेटा, रेशो बराबर होता है। इसको पढ़ो जरा ध्यान से अच्छे से क्वेश्चन को। हम्म। राज क्या बताना चाह रहे हैं बेटा? चलो ओके है सब। समरूपता में क्या होता है कि साइड का जो रेशो होता है ना वो त्रिभुजों का बराबर होता है। यदि कोई एक त्रिभुज और दूसरा त्रिभुज समरूप है, समरूप में रेशो बराबर होगा। समरूप के लिए पहले क्या देखना पड़ेगा, यदि एंगल इक्वल है तीनों त्रिभुज के, एंगल एंगल एंगल, तीनों त्रिभुज के एंगल बराबर हैं, कोई दो त्रिभुज के एंगल ऐसे हैं जो बराबर हैं, है ना, हाँ हाँ, वो थोड़ा सा मैंने बोला तीनों एंगल बराबर होने चाहिए। देखो जरा यहाँ एक बात और देख लो, सॉरी, ये तीनों एंगल क्या होने चाहिए बेटा, अच्छा ये हटाना पड़ेगा, हम्म, ये जो है ना एंगल बराबर होने चाहिए यहाँ पे, ये वाला एंगल भी क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, ठीक है, ये वाला तीनों एंगल बराबर हैं तो वो तीनों त्रिभुज, दोनों त्रिभुज एक दूसरे के समरूप हो जाएँगे, ठीक है, तीनों एंगल बराबर होने चाहिए। तीनों एंगल यदि बराबर हैं तो ये त्रिभुज क्या हो जाएँगे बेटा, समरूप हो जाएँगे, ठीक है, क्लियर है। चलो इसको देखो जरा, त्रिभुज एबीसी में बिंदु डी तथा ई भुजा एबी तथा एसी पर इस प्रकार है कि एडी वन बाय थ्री है एबी का। एक त्रिभुज बना लेते हैं पहले हम, ये हमने एक त्रिभुज बनाया, अच्छे देखना, ठीक है। ये त्रिभुज का नाम क्या दे दिया, एबीसी। जैसा जैसा क्वेश्चन बोलेगा ना वैसा वैसा करते जाओ, डायग्राम बनाना सीखना पड़ेगा। एबीसी है, बिंदु डी तथा ई भुजा एबी, एबी की वैल्यू ये है, यहाँ पे डी ले लेते हैं ऐसा, हम्म, ठीक है। क्या बोला था, डी तथा ई भुजा एबी पर, डी कहाँ होगा बेटा, ई इस पे होगा, डी कहीं, तो इसको ऐसा मिला दिया अपन ने। और क्या है, डी तथा ई भुजा एबी तथा एसी पर इस प्रकार है कि ए डी, डी एक है पॉइंट हमारा, चलो इसको बनाने की जरूरत ही नहीं है, क्या कर रहा हूं मैं, ये हमारा ऐसा है, लंब नहीं बोला था, ठीक है। ये डी पॉइंट है यहाँ पे कहीं, और यहाँ पे कौन सा पॉइंट है, ई पॉइंट है। डी तथा ई, ए बी तथा ए सी पर इस प्रकार है कि ए डी वन थर्ड है किसका, ए बी का। यदि ए बी पूरा आपका क्या है, देखो ऐसा बोला उसने कि ए डी किसका वन थर्ड है, ए डी जो है किसका वन थर्ड है, ए डी वन थर्ड है किसका, ए बी का। मतलब यदि हम ए डी के बटे में किसको ले आए, ए बी को ले आए, तो बराबर में वैल्यू क्या आएगी, वन बाय थ्री आएगी। ये वन बाय थ्री मतलब रेशियो है एक तरीके से। तो ए बी यदि पूरा आपका कितना है, तीन है, ए बी यदि आपका पूरा तीन है तो ये आपका एक होगा, ये बोल रहा है वो यहाँ से आता है, ठीक है। ए डी आपका वन होगा। फिर क्या बोला, ए ई वन थर्ड है ए सी का, ए ई वन थर्ड है ए सी का, मतलब ये फिर से वही तीन है, तो ये कितना होगा, वन होगा, वही अभी जैसा किया, ठीक है। तो पूछा क्या है आपसे, यदि बीसी की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, ये बीसी की लंबाई आपको दी है पंद्रह सेंटीमीटर, तो आपसे किसकी लंबाई पूछी है, डीई की लंबाई पूछी है, ये लंबाई आपसे पूछी है, ये वाली लंबाई। अब एक बात बताओ मुझे, ये दो त्रिभुज बनते दिख रहे हैं आपको, सुनिएगा ध्यान से, एक त्रिभुज ऊपर क्या बन रहा है, एक बन रहा है ए डी ई, और एक पूरा त्रिभुज हमारा क्या था, मेन ए बी सी। इन दोनों ही में ये वाला एंगल बताओ, दोनों में क्या है, कॉमन है, ये एंगल कॉमन है। अब जब एक लाइन आपने ये खींची है ना, तो ये वाला जो एंगल है ना, ये एंगल के बराबर होगा, और ये एंगल भी किसके बराबर होगा, ये वाले एंगल के बराबर होगा। तो जो त्रिभुज हमारा ऊपर है और जो पूरा मेन त्रिभुज है उसके तीनों एंगल बराबर हो गए, और जब तीनों एंगल बराबर हो गए ना, तो ये क्या हो गया, समरूप हो गए। मतलब त्रिभुज ए डी ई समरूप होगा किसके, ए बी सी के होगा। और समरूप त्रिभुज में जो रेशो साइड का होता है, है ना, तीनों साइड का रेशो हो जाएगा। तो बताओ ये इसका रेशो क्या है, बड़े त्रिभुज की साइड यदि छोटे की वन है, छोटे की वन है तो बड़े की तीन है, तो हर साइड का रेशो ये बनेगा। यदि छोटे त्रिभुज की साइड यदि एक है तो बड़े की तीन होगी, बड़े की तीन है तो छोटे की एक होगी। तो बड़े त्रिभुज की एक साइड पता है क्या, यदि ये तीन है तो ये एक होगी, हर साइड का रेशो तीन एक बनेगा। तो तीन की वैल्यू क्या है बेटा, पंद्रह है, तीन बराबर पंद्रह, एक बराबर पांच, तो ये आ जाएगा पांच सेंटीमीटर। हाँ या ना, पांच सेंटीमीटर इस क्वेश्चन का आंसर होगा, डी की लंबाई। ठीक।
बोलो क्लियर? ये कैसे पता चला ये पैरेलल है? देखो वो भी वन, वो भी वन, ये तीन, ये तीन, तो वो वन है, वन है, मतलब ये साइड का रेशो क्या है देखो आप, ये वन है तो ये भी वन है, सेम है ना, तो ये लाइन भी फिर सेम सीधी जाएगी और ये सीधी लाइन है तो ये एंगल भी बराबर हो जाएँगे, एंगल बराबर हो जाएँगे तो साइड का रेशो, हर साइड का रेशो वन थ्री होगा। बड़े ट्रायंगल की साइड यदि तीन है तो छोटे की एक होगी, रेशो बराबर होता है सिमिलर ट्रायंगल में। चलो क्लियर है, बताओ जल्दी से। चलो आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखो, क्वेश्चन नंबर होने वाला है क्वेश्चन नंबर नाइन। जल्दी से बता देंगे आंसर मुझे इसका सारे बच्चे। यदि किसी त्रिभुज के लंब केंद्र तथा केंद्रक समान है, समान मतलब एक ही जगह है, तब त्रिभुज ज्ञात करो। अभी क्या बताया था मैंने, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या आएगा फटाफट। इसका आंसर जल्दी मुझे बताएँगे सारे बच्चे जो भी अभी लाइव हैं, बताओ इसका आंसर क्या आएगा। क्वेश्चन को पढ़ो और आंसर बताओ। किसी त्रिभुज के लंब केंद्र तथा केंद्रक समान है, समान मतलब एक ही जगह है, है ना, बिल्कुल सेम है, जो लंब केंद्र है वही केंद्रक है। इसका आंसर क्या आएगा जल्दी बताइए सचिन, राज, हम्म जल्दी फटाफट। अभी बताया था मैंने, कुछ थ्योरी सुनते हैं आप ध्यान से, जल्दी बताओ क्या आंसर आएगा इसका। चलो क्या पढ़ा था अभी हमने, देखो जरा ध्यान से देखो कि जब किसी त्रिभुज के लंब केंद्र तथा केंद्रक समान है, समान मतलब एक ही जगह है, तो एक ही जगह तभी संभव हो सकता है। ये केवल और केवल किसमें, राइट एंगल ट्रायंगल में। किसमें? केवल राइट एंगल ट्रायंगल में ऐसा होता है कि सब कुछ एक ही जगह होता है। राइट एंगल ट्रायंगल ही केवल ऐसा होता है जिसमें सब कुछ आई है ना, जी, सी और एच, ये सब कुछ एक ही जगह होते हैं। ये केवल आएगा किसमें, इक्विलेटरल ट्रायंगल में। इक्विलेटरल ट्रायंगल वाला ऑप्शन नंबर हमारा क्या होगा इसका, सी, इक्विलेटरल ट्रायंगल। ठीक, राइट एंगल नहीं आएगा बेटा, इक्विलेटरल आएगा। इक्विलेटरल में ही ऐसा होता है, बाकी में नहीं होता। इक्विलेटरल में क्या होता है, चारों सेंटर एक ही जगह पर होते हैं। बी नहीं आएगा, सी आएगा, इक्विलेटरल। ठीक है, अभी बताया था, याद करो। वो एक तरह में ऐसा बोल रहा है कि चारों एंगल एक ही जगह पर है, ये बोल रहा है वो आपसे। And centroid of a triangle are the same, same मतलब एक ही जगह है, वो थोड़ा सा लैंग्वेज वाइज अच्छे से नहीं लिखा, एक ही जगह होनी चाहिए वहाँ, है ना। बी आएगा, बी मतलब सी आएगा हमारे इक्विलेटरल। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलो इसको ध्यान से बताओ मुझे क्या आएगा। हम्म, चलिए देखिए, पढ़ लिया क्वेश्चन। पहले क्या बोला है क्वेश्चन में कि त्रिभुज हमारा एक है, कौन सा, एबीसी, एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसका कोण सी 90 डिग्री है। जैसी 90 डिग्री है ना, तो ये तय हो गया कि वो कौन सा ट्रायंगल होगा। समद्विबाहु त्रिभुज राइट एंगल हो सकता है, कंफ्यूज मत होना। ये सी है, सी यदि 90 डिग्री है, सॉरी एंगल सी है ना, ये 90 डिग्री का है ऐसा, ठीक है, ये 90 डिग्री का है, तो 90 डिग्री है तो ये आपका एच होगा। अब ये यदि एच होगा तो ये साइड तो सबसे बड़ी होती है, तो ये दो साइड फिर बराबर होंगी, ऐसा बनेगा। समकोण समद्विबाहु त्रिभुज एक्चुअल में समद्विबाहु त्रिभुज समकोण हो सकता है, ध्यान रखना, यदि 90 डिग्री एंगल है तो, ठीक है। तो ये समकोण त्रिभुज है, कैसे पता चला, एंगल सी 90 डिग्री है, एसी बराबर 5 सेंटीमीटर दिया है, एसी 5 सेंटीमीटर दिया है। अब एसी, ये जो ए है ना, ये सी है और ये बी है, ए बी सी। एसी की वैल्यू क्या है बेटा, 5 सेंटीमीटर है, तो 5 सेंटीमीटर ये है तो इसको भी 5 सेंटीमीटर होना पड़ेगा। क्यों होना पड़ेगा 5 सेंटीमीटर, क्योंकि दो भुजाएँ समबाहु समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर होती हैं। तो पूछा क्या है आपसे, ए बी की वैल्यू पूछिए, ये आपसे पूछा है, बस एच का वैल्यू निकालना है। तो एच की वैल्यू क्या होगी, 5 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर 5 का स्क्वायर क्या होता है, 25 प्लस 25 50 होता है। तो 50 में से 25 बाहर आ जाएगा, मतलब 50 को ऐसा लिख सकते हैं आप 2, तो 25 आएगा बाहर 5 और रूट टू आ जाएगा, तो आंसर आएगा क्या, 5 रूट टू। इसकी वैल्यू आ गई बेटा ए बी की value 5 root two, option number C में दिख रहा है हमें।
ठीक, 5 सेंटीमीटर यदि एसी है तो सीबी को भी 5 होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये समद्विबाहु त्रिभुज है, दो भुजाएँ बराबर होती हैं। कौन सी? जिनके सामने के एंगल बराबर है। यदि समद्विबाहु त्रिभुज है तो ये एंगल और ये एंगल दोनों 45 45 होंगे। 90 है ना, एक बचा 90, तो ये 45 है, ये एंगल बराबर है तो ये साइड भी बराबर होगी 5 5। ठीक है, चलो क्लियर है, आसान क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलो इसको देखो जरा, पढ़ो एक बार क्वेश्चन। आज हमारा अंतिम चैप्टर है, है ना, लगभग। फिर बाकी जो भी है आप अच्छे से प्रैक्टिस करो, बढ़िया तैयारी करो, मेहनत करते जाओ, सेट पेपर लगाओ, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे है ना तो फायदा जरूर मिलेगा। अब टेस्ट पेपर आपने चैप्टर पढ़ लिए हैं ना, जो भी पढ़ लिए हैं, तो टेस्ट पेपर लगाने की शुरुआत करो। टेस्ट पेपर से बहुत सारी चीज़ें क्लियर आपको होंगी, स्पीड आपकी बढ़ेगी, सब चीज़ें आपको समझ में आएँगी, है ना। टेस्ट पेपर लगाना शुरू करो। ये हमारा आज अंतिम चैप्टर है, है ना, लगभग क्लास भी शायद आज अंतिम ही है हमारी, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट आपके हो ही चुके हैं। कोशिश एक हमने की है कि मैथ्स के थोड़े से टॉपिक को हम टच कर पाए, है ना। बहुत डिटेल में तो हमने नहीं पढ़ा है, मैं खुद आपसे बोल रहा हूँ, है ना, क्योंकि समय इतना था नहीं, है ना, समय कम था, सब चीज़ें थी हमारे साथ। एक तरीके से बाकी चीज़ों को हमने देखा है, क्रैश कोर्स टाइप का आपका मैथ्स भी हुआ है और बाकी सब्जेक्ट भी आपके हुए हैं, जो आपसे पहले शायद बता दिया गया था कि क्रैश कोर्स टाइप का आपका होगा, है ना। बाकी कभी मौका मिलेगा तो हम फिर चीज़ों को और अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन पे आओ जरा। 30 सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त में दो समानांतर जीवा हैं। व्यास की बात कर रहा है, वृत्त की बात कर रहा है, तो सर्कल तो बना लेते हैं फटाफट, है ना। ये सर्कल हम बनाएँगे और सर्कल क्या है बताओ, 30 सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त में ये हमने एक सर्कल बना लिया बड़ा सा, ठीक है। इसका जो व्यास आपको दिया है वो 30 दिया है। 30 यदि व्यास है तो त्रिज्या 15 हो जाएगी। 30 सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त में दो समानांतर जीवा हैं, यदि एक जीवा की लंबाई 24 है और दोनों की बीच की दूरी 21 है तो दूसरी जीवा की लंबाई बताना है। एक जीवा की लंबाई 24 है बेटा, है ना, तो इसकी लंबाई हम यदि 24 ले लें, ये 24 है मान लो, और यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, केंद्र हो जाएगा, एक सेंटर होता है केंद्र, एक जीवा ये है, ठीक है, एक जीवा ये है। समानांतर मतलब दोनों बराबर तो नहीं है मगर समान अंतर पर हैं, बराबर दूरी पर हैं। समानांतर का मतलब ये होता है दोनों समानांतर पे हैं, ठीक है। अब बोला क्या था कि 30 सेंटीमीटर वाले इसकी आपको, अ, व्यास दिया है, तो एक बात बताओ, यदि ये सेंटर है, ये क्या है, और इसकी लंबाई क्या दी थी, 24 सेंटीमीटर, एक की लंबाई 24 दी है, ध्यान से देखना बेटा अच्छे से ना, और बीच की दूरी भी दी है, तीन चीजें दी हैं। इसकी लम-, यहाँ से यदि हम इसको मिला दें, देखते जाओ, इसको यदि हम यहाँ से मिला दें तो ये दो भागों में बढ़ जाएगा, 90 डिग्री के जाकर मिलेगा, पता है आपको, ये भी 90 होगा, ये भी 90 होगा। और यदि ये पूरा 24 था, इसको 24 मान ले तो यहाँ से यहाँ तक ये 12 बचेगा और ये भी 12 होगा। बोले तब बात में आई क्या, 12 12 हो जाएगा, ये सेंटर से जाके मिलेगा तो 90 डिग्री पे जाके मिलेगा, दो भागों में बांट देगा, ये बात आपको पता है, ये चौ बारह बारह हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो हमें दिया है, क्या दिया है हमें, सुनना ध्यान से, इसकी जो त्रिज्या है वो 30 है, सॉरी व्यास यदि 30 है तो त्रिज्या बताओ यहाँ से यहाँ तक ये त्रिज्या ही तो होगी, बोलो हाँ या ना, तो ये कितनी होगी बताओ, 15 होगी। फिर से देखो जरा ध्यान से देखना चाहिए, ये समकोण त्रिभुज बना के नहीं बना, ये समकोण त्रिभुज ऊपर बना, और ये टोटल वैल्यू जो आपको है ना, टोटल वैल्यू बेटा ये कितनी दी है, 21 दी है, दोनों की दूरी दी है आपको 21, ये देखो दिया है, दोनों के बीच की दूरी जो है ना 21 दी है आपको, यहाँ पे देखो ये 21 दिया है, ठीक है। अब ये 15 है, ये 12 और ये समकोण है, समकोण में बताओ क्या लगता है, त्रिप्लेट लगता है, तो 3 4 5 त्रिप्लेट होता है क्या, और इसमें यदि हम 3 का गुणा कर दे तो ये आएगा 9, ये आएगा 12 और ये आएगा 15। तो यदि 15 मुझे दिख रहा है, 15 मुझे दिख रहा है, 12 मुझे दिख रहा है, तो कमी किसकी है, 9 की है। ये 15 ये 12, तो इसको क्या 9 होना पड़ेगा क्या, हाँ या ना, बोलो हाँ, ये 9 होना पड़ेगा। अब जब ये 9 होना पड़ेगा तो टोटल कितना था बीच की दूरी, 21 थी, 21 में से ये यदि 9 है, 9 घटा दिए 21 में से तो बचा कितना हमारा, 12 बचा, ये 12 हो जाएगा, इसकी वैल्यू 12 आ गई, ठीक इतनी बात। अब ये यदि वैल्यू 12 है तो एक बार फिर बताओ, ये भी तो रेडियस है, ये भी रेडियस है, रेडियस तो सेम होती है तो ये भी 15 है, ये 15 है, ये यहाँ पे जाके मिलेगा 90 डिग्री पर, ये 15 है, ये 12 है, तो 15 है 12 है, किसकी कमी है, 9 की, तो इसको 9 होना पड़ेगा। और जब ये 9 होगा तो ये भी 9 होगा, ये भी 9 आएगा, और ये 9 9 प्लस के आ गया 18, तो ये पूरी जीवा की जो लंबाई आएगी वो आएगी 18 काय में है, सेंटीमीटर में, तो 18 सेंटीमीटर आंसर आएगा, ठीक, आंसर आ गया 18 सेंटीमीटर। क्या बताया मैंने फिर देखो, त्रिप्लेट का खेल है पूरा, ये त्रिप्लेट यूज हुआ है 3 4 5, और प्रॉपर्टी बेसिक सी लगाई है बस हमने यहाँ पे। एक पहली प्रॉपर्टी क्या लगाई कि सेंटर से जब आप त्रिज्या 15 थी सामने वाले को मिलाओगे तो ये दो भागों में बटेगा, पूरा 24 था, एक 24 है तो ये 12 12 होगा, अब ये 15 है, ये 12 है, 90 पे जाके मिलेगा तो ये 9 होना पड़ेगा। ये पूरा 21 था, इसमें से 9 यदि ये पूरा 21 है, 21 में से ये 9 है तो ये कितना होगा फिर 12 होगा, ये 12 ये 15 फिक्स है तो ये 9 फिर होगा, ये 9 तो ये भी 9 होगा, और 9 9 18 हो गया, ठीक। चलो क्लियर है, बोलो बताओ जल्दी से। चलो आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बताओ जल्दी से, क्लियर है ना? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 देखो, त्रिभुज एबीसी में एबी का स्क्वायर प्लस एसी का स्क्वायर बराबर बीसी का स्क्वायर, बीसी बराबर टू ए बी दिया है तो ट्रायंगल एबीसी है। देखो सुनना ध्यान से, एक त्रिभुज हमारा है एबीसी। अब त्रिभुज एबीसी में एबी का स्क्वायर प्लस एसी का स्क्वायर बराबर दिया है बीसी का स्क्वायर, एबी का स्क्वायर प्लस एसी का स्क्वायर बराबर दिया है बीसी का स्क्वायर। तो ये केवल किसमें होता है बेटा, ये होता है केवल, ये होता है केवल किसमें, समकोण त्रिभुज में। यदि ए, ए है, ये बी है, ये सी है, तो देखो ना ए बी का स्क्वायर कर्ण का वर्ग प्लस आधार का वर्ग बराबर क्या होगा, लंब का वर्ग मतलब एसी का वर्ग, ये बोला है उसने। बीसी ले रहे हैं इसको अपन, ए बी और एसी, चलो ठीक है, ये इसको ए बी ले लो, ऐसा कर लो ए बी सी है ना, ये बी इसको यहाँ ले लेते हैं, ये ए है, ये बी है और ये सी है। ऐसा। तो बी सी का वर्ग बराबर क्या है, ए बी का वर्ग, ए बी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग, ठीक है, ये बी हो गया, ये आपका हाइपोटेनस हो जाएगा। इसको ऐसे लिख देंगे फिर ए बी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग बराबर बी सी का वर्ग, बी सी कर्ण होता है ना। अब उसने बोला ये है कि बी सी की वैल्यू क्या है, यहाँ पे बी सी की वैल्यू रख दो, बी सी की वैल्यू क्या है, रूट टू ए बी, इसका स्क्वायर करोगे तो टू ए बी स्क्वायर आ गया। अब टू ए बी के स्क्वायर में से ए बी का स्क्वायर जाएगा तो ये क्या बचेगा, ये ए बी का स्क्वायर यहाँ पे घट गया तो ए सी का स्क्वायर ही तो आएगा। तो ए सी का स्क्वायर बराबर टू आइस ऑफ ए बी में से ए बी जाएगा तो ए बी का स्क्वायर, मतलब उसने बोला है कि ए बी स्क्वायर से स्क्वायर हट जाएगा, कंपेयर करोगे ना, कटता नहीं है, कंपेयर होता है, तो ए बी किसके बराबर है, देखो बेस यदि बराबर है तो पावर सेम होती है, पावर बराबर है तो बेस सेम होता है, ए सी किसके बराबर है, ए बी के है, तो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू बराबर है। अब ये एंगल कितने का था बेटा, 90 का था। ये दो यदि वैल्यू बराबर हैं, दो साइड बराबर है, तो दो एंगल भी बराबर होंगे। तो ये एंगल बताओ 90 है तो बाकी दोनों का सम 90 होगा, तो ये 45 होगा, ये 45 होगा। क्या पूछा है आपसे, angle A B C, A B C, A B C मतलब ये ए बी सी ये वाला एंगल, तो ये कितना होगा, 45। ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर होगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो सर में आ गया होगा, आसान क्वेश्चन था। हाँ, हमने ये बस पता किया इस क्वेश्चन में कि वो कौन सा त्रिभुज है, तो पता चला कि समकोण तो है, मगर समकोण में कौन सा समद्विबाहु त्रिभुज है, समकोण समद्विबाहु, तो दो चीजें बराबर हो जाएँगी। पढ़ लो एक बार क्वेश्चन।
चलो देखो जरा ध्यान से, त्रिभुज की बात कर रहा है तो सबसे पहले त्रिभुज बना ले हम। कौन सा त्रिभुज बना लेते हैं? एबीसी त्रिभुज बना लेते हैं। ये त्रिभुज एबीसी है आपका, ए बी सी, ठीक है, ये त्रिभुज है। अब बोला है कि बीई, बीई परपेंडिकुलर है एसी पर। बीई जो है एक लंबाई बीई लेते हैं जो एसी पर परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर मतलब ये, ठीक है, बी से जाता है परपेंडिकुलर, और बी से जब जाता है ना तो ये होता है कौन सा, शीर्ष लंब, शीर्ष से जा रहा है। फिर क्या बोला, सी एफ, सी एफ यहां से यहां तक जाएंगे तो ये सी एफ होगा आपका, ये सी एफ है, ये बी ई था और ये सी एफ है, ये भी परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर मतलब नब्बे पे जाके मिलेगा, ठीक है। एक दूसरे को बिंदु ओ पर मिलते हैं, ये वाला बिंदु ओ है, ये वाला बिंदु ओ पर मिलते हैं। फिर क्या बोला है, प्रतिच्छेद करते हैं, यदि angle B A C, angle B A C, ये वाला एंगल दिया है कितना डिग्री का बेटा, सत्तर डिग्री का। तो क्या पूछा है आपसे, एंगल बी ओ सी की वैल्यू पूछी, ये वाले एंगल की वैल्यू पूछी है। अब ध्यान से सुनना, यहाँ पे एक हमने पढ़ा था इन सेंटर, कंफ्यूज मत हो जाना, वो अंतःवृत्त में होता था, काय में होता था बेटा, अंतःवृत्त में होता था, सॉरी इन सेंटर में होता था कि 90 प्लस ए बाई टू। यहां ध्यान रखो ये वाला जो एंगल होता है ना, एंगल बी ओ सी, ये अलग प्रॉपर्टी लगेगी। यहाँ पे शीर्ष लंब है, वहां पे कोण समद्विभाजक था, यहाँ पे शीर्ष लंब है, कंफ्यूज मत होना। ये हमेशा होता है 180 माइनस अपोजिट एंगल, अपोजिट एंगल क्या है, एंगल ए, इसकी वैल्यू इसके बराबर होगी। तो 180 इसकी वैल्यू क्या दी आपको, 70, तो 180 में से क्या घटा दोगे बेटा, 70 घटा दोगे आप, एंगल ए की वैल्यू, तो इसकी वैल्यू निकलेगी 110 डिग्री। यही आपके इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर है, 110 degree, option number D. 180 minus angle A होता है सीधे। क्यों होता है, सब चीजें आप देखोगे ना, सोचोगे, समझोगे, ज्यादा समय दोगे, क्वेश्चन करोगे, धीरे धीरे आप खुद सोच पाओगे, ठीक है। अभी वही मेन चीज है, बार बार कि बोल रहा हूं मैं कि क्वेश्चन हम देख सकते हैं मगर कॉन्सेप्ट पे जाने का समय की दिक्कत है, है ना, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, समझ में आ गया होगा आपको। 180 माइनस ए होता है, ध्यान रखना कब होगा, जब शीर्ष लंब की बात करेंगे, ये इन सेंटर नहीं है। कोण समद्विभाजक होता तो 90 प्लस ए बाई टू होता है ना, प्लस यहाँ पे माइनस हो जाएगा तो 110 आएगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आओ। देखो बहुत आसान है क्वेश्चन, पढ़ो और आंसर बताओ मुझे जल्दी से। चलिए देखिए जरा ध्यान से देखो, क्या क्वेश्चन था हमारा कि किसी त्रिभुज में समद्विबाहु त्रिभुज है, तीसरा कोण समद्विबाहु बोल दिया, दो भुजाएं बराबर, यदि दो भुजाएं बराबर है तो कोई भी दो भुजा मान लो, ये वाली दो भुजाएं बराबर मान ली मैंने, दो भुजाएं बराबर है तो दो एंगल भी बराबर होंगे, है ना, दो भुजाएं बराबर है तो दो एंगल बराबर होंगे, तो तीसरा कोण समान दोनों कोणों के योग का दुगना है। यदि इसको x मान लें, इसको भी x मान लें, तो x का सम का दुगना, कोणों के योग का दुगना, तो x plus x two x का दुगना क्या होता है, ये चार एक्स होगा। अब तीनों का सम कितना होता है, तो चार एक्स और x x six x, six x की वैल्यू क्या है एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी तीस डिग्री। समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, देखो ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर होगा। आसान क्वेश्चन था, अगले क्वेश्चन पे आओ, ये वाला बताओ। चलो देखो जरा क्या है त्रिभुज एबीसी में एबी बराबर एसी, एबी बराबर एसी, फिर से मतलब दो भुजाएं बराबर दे दी, मतलब कौन सा त्रिभुज है ये, समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज होगा, ठीक है। ये बराबर है इसके, ए है, ये बी है, ये सी है। ए बी किसके बराबर है बेटा, ए बी बराबर है ए सी के, तो ए बी और ए सी को बराबर कर दिया। कौन angle B A C, angle B A C ये कितने का है, चालीस डिग्री का है। अब आप मुझे खुद बताओ, ये चालीस का है, तीनों का सम कितना होता है एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी में से यदि चालीस गया तो बचा कितना एक सौ चालीस, और एक सौ चालीस में ये दोनों एंगल क्या होने वाले हैं, बराबर होने वाले हैं। क्यों होने वाले हैं, क्योंकि समद्विबाहु है, समान भुजाओं के सामने के एंगल भी समान होते हैं। तो एक सौ चालीस का आधा कर दो कितना आएगा, तो ये भी सत्तर होगा और ये भी सत्तर होगा। अब बोला क्या है, तो आपसे बोला है कि द एक्सटीरियर एंगल है ना, किसका, बी का, बी का एक्सटीरियर एंगल बताना है आपको। बी का क्या बताना है, बाह्य कोण बताना है। तो ये जो बी है ना, ये बी, ये बी का आंतरिक कोण है, और ये जो होगा ये बी का बाह्य कोण होगा। और यदि ये सत्तर है तो पूरी सीधी रेखा में क्या बनती है, सीधी रेखा में बनता है एक सौ अस्सी, तो ये सत्तर में से एक सौ अस्सी घटा दो एक सौ दस आएगा। या फिर अंतः कोणों का योग कितना है एक सौ दस, तो बाह्य कोणों का वैल्यू भी एक सौ दस होगा, इन दोनों का सम एक सौ दस के बराबर होगा। तो आंसर आ गया एक सौ दस डिग्री, जो ऑप्शन नंबर हमें सी में दिख रहा है। वेरी गुड, अर्चना का आंसर आया है, है ना। अर्चना ने शायद लास्ट क्वेश्चन जो हमें दिया है उसी का आंसर दिया है पूरा, ठीक है। चलो, तो आज हमने जितनी भी चीजें पढ़ी हैं बेटा, आप लोग अच्छे से रिवीजन करो, प्रैक्टिस करो, है ना, ठीक है, और मेहनत करते रहो। मेहनत करोगे ना तो आपको सफलता मिलना तय है, मगर मेहनत यदि ईमानदारी से करोगे तब। ईमानदारी से की गई मेहनत कभी बेकार नहीं जाती है। अपने आप से ईमानदारी रखोगे ना, है ना। कई बार हम बोलते हैं कि यार हम पढ़ रहे हैं, मगर क्या हम कर रहे हैं वो हम ही जानते हैं। जब हमने खुद सोचा है कि हमें सिलेक्शन लेना है, मेहनत करना है, है ना, तो सिलेक्शन लेने के बारे में जब आपने खुद सोचा है कि सरकारी नौकरी आपको चाहिए तो मेहनत हम क्यों नहीं करेंगे। और मेहनत करोगे ना एक लगन से, जुनून से, ईमानदारी से, कर गुजरने की चाहत से, तो आपको डेफिनेटली जो आपने सोचा है वो मिलेगा, ठीक है।
समय अभी भी है, समय अच्छा है आपके पास, अभी भी समय है, लगभग पंद्रह बीस दिन, बीस दिन बहुत समय होता है, आप पहले से तैयारी भी कर रहे हैं, है ना, और अच्छी मेहनत कर लोगे, एग्जाम बहुत सारे भी हैं, ये एग्जाम तो हम अच्छे से देंगे ही, मगर आगे के एग्जाम भी हमें अच्छे से देना है। मैंने क्या बोला, वही बात है, क्लास का पता नहीं चला, मैंने वही बात आपसे बोली है। देखो क्या बात बोली है मैंने कि जब वैकेंसी आती है ना, जब वैकेंसी आती है और हम तब जागते हैं, फिर कुछ नहीं होता है। आप यदि लगभग लगे रहोगे, अच्छे से मेहनत करोगे, लगातार ऐसा मान के चलो कि वैकेंसी है, ऐसा मान के चलोगे ना वैकेंसी है, तब आपको लगेगा कि तैयारी करना है। आग लगने से कुआँ खोदोगे कभी आग नहीं बुझेगी, है ना, कभी आपका काम नहीं बनेगा। मगर जब आप पहले से ये तैयार रहोगे कि यार चीजें होनी है, अब आप तैयारी कर रहे हो, तैयारी किसकी कर रहे हो, कंपटीशन एग्जाम की कर रहे हो, वैकेंसी आना तय है, बहुत अच्छा समय चल रहा है अभी तो, आने वाला समय इलेक्शन का है एमपी में, है ना, तो वैकेंसी की भरमार है ही, देख ही रहे हैं हम। तो यदि आप अच्छे से मेहनत कर लोगे ना, एक मेहनत पूरी एफर्ट लगा दो सौ परसेंट, है ना, सौ परसेंट मेहनत लगा दो अच्छे से, तो आपको डेफिनेटली हो सकता है सुनहरा जो अवसर है अभी, है ना, चुनाव का फायदा हम भी ले लें, थोड़ा बहुत नौकरी हमारी लग जाए, क्योंकि वैकेंसी लगातार है। वर्ग एक का कॉल लेटर आ गया है, शायद आप लोगों ने डाला होगा किसी बच्चे ने, है ना, एक मार्च से उसके पेपर शुरू हो रहे हैं, ठीक है। तो और भी बहुत सारी वैकेंसी आएँगी, है ना, बस मेहनत करना हमारा काम है, जो हम लगातार यदि करेंगे ना तो नौकरी तो हमारी पक्की है, ये मान के चलो आप, ठीक है। नौकरी उसी व्यक्ति को मिलेगा जो उसको डिजर्व करता है, जो उसके काबिल है। काबिल बन जाओ, नौकरी आपको मिल जाएगी, है ना। बोलने से, करने से, सोचने से, समय बर्बाद करने से कुछ नहीं होगा, मेहनत करोगे रिजल्ट आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। देखो बेटा, vyapam जो है ना आजकल बहुत एक्सपेरिमेंट करता है, बाकी मगर ये मान के चलो कि patwari का लेवल बहुत ज़्यादा नहीं होगा। अभी जो पेपर देखने को आपको मिल रहा है, हो सकता है कुछ क्वेश्चन आपके मिल जाएं, बाकी जो चीज़ें हमने पढ़ी हैं, जो चैप्टर हमने देखे हैं, है ना। नंबर बता दें, नंबर से क्या करेंगे बेटा आप, है ना। चलो फिर भी कोई दिक्कत है तो आप मुझे ये नंबर में लिख देता हूँ, है ना, आप बोल रहे हैं तो ये नंबर है मेरा, आप इस पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं चाहें तो, यदि कोई डाउट है, दिक्कत है, है ना, जितनी हेल्प होगी मैं आपकी करूँगा। Nine four zero six five five two seven double six, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन आपको लगता है कि यार ये दिक्कत दे रहा है तो आप मुझे इस पर व्हाट्सअप कर देना, जैसा मुझे समय मिलेगा मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा, ठीक है। Nine four zero six five five two seven double six, Shrikant Nema मेरा नाम है, ठीक। मेरी क्लासेस होती हैं, कई बार आप देखेंगे, आप क्वेश्चन भेजेंगे मैं नहीं देख पाऊंगा, है ना, कई बार समय भी लग जाएगा, मगर जैसा भी मुझे समय मिलेगा मैं आपको सॉल्यूशन सेंड कर दूंगा, ठीक है। कल क्लास होगी नहीं होगी, सब्जेक्ट आपके ऑलमोस्ट हो चुके हैं, MATHS भी आपका हो गया है, है ना, ठीक है। तो अब बढ़िया प्रैक्टिस आप करिए।
ठीक है, चलो बेस्ट ऑफ लक, बढ़िया पेपर आप अच्छे से दीजिएगा, सारे बच्चे मेहनत करो, है ना, क्योंकि मेहनत के बारे में, मेहनत हमारे हाथ में है, रिजल्ट हमारे हाथ में नहीं है। और रिजल्ट हमारे हाथ में तब होगा जब मेहनत हम ईमानदारी से करेंगे। क्या होगा क्या नहीं होगा उसको बिल्कुल भूल जाओ, पेपर हम तो बना नहीं रहे, आप नहीं बना रहे, मैं नहीं बना रहा हूँ, है ना, मगर मेहनत हम कर सकते हैं। जो चीज़ हमारे हाथ में है ना उसका फायदा हमेशा लिया करो, ठीक है। और उसका फायदा आपने सही तरीके से लिया है ना तो तकदीर और सब चीज़ें आपके फेवर में हो जाती हैं, है ना। बस हम यदि ईमानदारी से काम कर रहे हैं तो हमेशा हमें सफलता मिलना तय है, ठीक है। चलो बढ़िया, आप अच्छे से तैयारी करते रहो, अच्छे पेपर देते रहो, मेहनत करते रहो और सिलेक्शन लो। मैं चाहता हूं कि ये नंबर जो मैंने दिया ना, आप मुझे मैसेज इस पे ये करना कि सर हमने आपसे मैथ्स उस समय पढ़ा था और हमारा सिलेक्शन हो गया, ठीक है। ये उम्मीद आपकी रहेगी, मेरी आपसे ये रहेगी, मेहनत करोगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर, best of luck, thank you.